Hello everyone, welcome you all at Lokesh the unlimited study zone. सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पे। KVS PGT MATH SOLUTION 2018 का क्लासेस चल रही थी। इसके पहले दोस्तों तीन लेक्चर कर चुके हैं और आज हमारी लेक्चर नंबर फोर की क्लास है। मैं lokesh sir आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। तो चलिए 80 क्वेश्चन सॉल्व करने की प्रक्रिया में अपनी क्लास को आगे बढ़ाते हैं और सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है ये। तो आइए मिलकर के इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, देखते हैं कैसे करेंगे इसका हल। ओके, तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर जो दिया गया है ये डिटर्मिनेंट का क्वेश्चन है, बेहद घातक क्वेश्चन है कहूँगा मैं इसको। One plus alpha square, one plus two alpha square, one plus three alpha square. और मैं तो कहूँगा ऐसे तरीके के क्वेश्चन को do not attempt, बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन को या तो अटेम्प्ट मत करिए। शॉर्ट ट्रिक से अगर करने का प्रयास करेंगे तो चारों ऑप्शन रखेंगे तो भी आपके बारह बज जाएंगे, और अगर वैसे जाएंगे तो फिर बारह क्या तेरह बज जाएंगे। चलिए फिर भी करने का प्रयास कर लेते हैं क्योंकि सिखाने का उद्देश्य है यहाँ पर। तो आर सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर इसको सिंप्लीफाई करना है। तो आप देखिए R two tends to R two minus R one और R three tends to R three minus R one लगाइए। तो R two tends to R two minus R one करने पर ये देखिए हमारे पास सेकेंड रो ये चेंज होकर के आ गई और ये थर्ड रो ये चेंज होकर के आ गई है। इसके बाद देखिए यहाँ से टू कॉमन है, टू इसलिए कॉमन ले लीजिए क्योंकि आपको ऊपर भी क्या बनाना है, टू अल्फा बनाना है। ओके, आपको टू अल्फा ऊपर भी बनाना है, इसलिए आपने यहाँ पर कॉमन ले लिया। ओके, टू कॉमन लेने पर four plus two alpha, four plus four alpha और फोर प्लस सिक्स अल्फा यहाँ पर बन चुका है। और याद रखिएगा इक्वल में equal to minus six forty eight alpha दिया हुआ है। चलिए फिर आगे बढ़ाते हैं गाड़ी को। तो ये देखिए हम यहाँ तक आ चुके थे। अब इसके बाद हमने क्या किया, आर थ्री में से are to को माइनस कर दिया, जिससे कि नीचे हमारे पास क्या आ चुका है वन वन वन, जो कि फायदा करता है। अब इसके बाद हम लगाएंगे दो operation, C two tends to C two minus C one और C three tends to C three minus C one. देखिए इतनी घनघोर जटिल एप्लीकेशन है और इसमें एक भी अगर आपका माइनस प्लस का साइन या डिजिट गड़बड़ हुआ तो मतलब आप सिर पटक करके रोएंगे। इसलिए मैं बार बार कह रहा हूं कि इस तरीके के क्वेश्चन को एग्जाम में करने का एग्जाम में देने इसलिए दिया गया है क्योंकि आप इसको करें और बर्बाद हो जाएं। तो ऐसे क्वेश्चन को एग्जाम में छोड़ना ही बेहतर है क्योंकि ये क्वेश्चन कॉम्पिटिशन को बिगाड़ने के लिए दिए गए हैं। तो चलिए खैर आगे बात करते हैं। वन प्लस अल्फा का square, one plus two alpha square, one plus three alpha square. अब देखिए इसमें से मैंने इसको माइनस किया, पहला वाला तो सुरक्षित है, ये सुरक्षित कर दिया। तो R two C two minus C one minus कर दिया तो three alpha square plus two alpha आया। अगले में five alpha square plus two alpha आया और टू अल्फा टू अल्फा नीचे और जीरो जीरो। अब देखिए इसके रिस्पेक्ट में इसको ओपन कर दीजिए, कौन सा रिस्पेक्ट है, आर थ्री, कॉलम थ्री के रिस्पेक्ट में, तो इस टू को मत भूलिएगा, बेचारे को बाहर बैठा हुआ है। ओके, इस इसको रिस्पेक्ट में ओपन कर देंगे तो three alpha square plus two alpha into two alpha, तो कितना हो गया six alpha cube plus two two जो फोर अल्फा। ये देखिए भाई साहब यहाँ पे भी गलती हो रखी है। ओके, अल्फा ये देखिए यहाँ पे two alpha into two alpha हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा भाई साहब फोर अल्फा स्क्वायर, मगर किस्मत से गलती प्लस गलती इक्वल टू सही हो गया फंडा यहाँ पे। और two into five alpha square equal to कितना हो गया टेन अल्फा स्क्वायर, और two into two alpha equal to four alpha. Okay, मगर ये हो गया था किस्मत से four alpha four alpha cancel हो गया था, इसलिए आंसर में डिस्टर्बेंस नहीं आया, मगर देखा जाए तो गलत है यहाँ पे, तो इसको अपन ने खैर सही कर दिया है। आगे बढ़ते हैं तो minus six six forty eight alpha, चलो फोर अल्फा स्क्वायर से फोर अल्फा स्क्वायर विदाई हो गई, छः में से दस गए, माइनस का चार अल्फा इक्वल टू टू का मल्टीप्लाई, तो माइनस का eight alpha cube equal to minus six forty eight, minus से minus cancel, alpha cube equal to six forty eight upon eight, यदि डिवाइड किया तो alpha square equal to eighty one.
So alpha equal to plus minus nine. आइए ऑप्शन की तलाश करते हैं। अब देखिए यहाँ ऑप्शन में आपको दिया है प्लस नाइन, माइनस नाइन तो लापता है, तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, alpha equal to plus nine. But बार बार मैं एक बार फिर से क्वेश्चन के अंत में बोलूंगा कि इस तरीके के क्वेश्चन को आप बिल्कुल लीव कर दीजिए, do not touch वाले क्वेश्चन अगर आप इसको टच करेंगे तो ये आपको भस्म कर देंगे, ठीक है। तो बहुत ही डिफिकल्ट क्वेश्चन था ये, ऐसे क्वेश्चन को बिल्कुल करने की आवश्यकता नहीं है। डिटर्मिनेंट के कुछ क्वेश्चन होते हैं जो शॉर्ट ट्रिक से बहुत ही जल्दी हो जाते हैं, तो उनको बस अटेम्प्ट करिए, ऐसे क्वेश्चन को बिल्कुल भी टच मत करिए, क्योंकि मेरे को नहीं लगता है कि इसमें यदि कोई शॉर्ट ट्रिक बन रही है, और अगर कोई बने तो प्लीज़ मैं चाहूँगा हमारे जो बाकी दर्शक हैं वो प्लीज़ हमें बताएं कि कौन सी शॉर्ट ट्रिक लगेगी। चलिए ओके, सो डन। ओके दोस्तों, चलिए देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है if vector A and vector B are the two unit vector है, theta is the angle between them. बढ़िया क्वेश्चन है भाई, क्लास ट्वेल्थ का क्वेश्चन ही मेरे को समझ में आ रहा है। सो कह रहा है दो वेक्टर यूनिट वेक्टर है, तो सबसे पहले भाई साहब वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड बराबर वन, वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड बराबर वन। और बच्चे बड़े हो जाते हैं तो सीधे ए इक्वल टू वन लिखा करो, बी इक्वल टू वन लिखा करो, क्योंकि जब तक ऊपर तीर नहीं लगा तो वो वेक्टर का मैग्नीट्यूड ही कहलाता है। चलो तो कह रहा है A minus B upon two, तो अपन को पता है कि वेक्टर का माइनस करो या प्लस करो, अगर मॉड के अंदर बैठा है तो सबसे बेस्ट तरीका है कि किसी वेक्टर का मैग्नीट्यूड का स्क्वायर इक्वल टू होता है उस वेक्टर का स्क्वायर। तो ए माइनस बी के मैग्नीट्यूड का square equal to A minus B का स्क्वायर, तो vector A minus vector B, चलो इसको ओपन कर दो तो ये कितना आ जाएगा, मॉड ऑफ ए का square plus mod of B का स्क्वायर और minus two A dot B. Okay, ये लो माइनस लगना था भाई साहब, minus two into A into dot B हो गया है। Mod A square equal to one, ये भी वन हो जाएगा, minus two mod A mod B cos theta, मतलब वन इंटू वन, और यहाँ पे कॉस आ गया थीटा, तो यहाँ से two minus two cos theta, two मैंने कॉमन ले लिया तो कितना बच गया one minus cos theta equal to mod of A minus B. Okay, तो इसके नीचे टू को ले आइए, अच्छा लगेगा, that is equal to one minus cos theta, one minus cos theta equal to कितना होता है two sine square theta by two, तो इक्वल टू हो गया कितना मॉड ए माइनस बी, और ये वाला भी टू नीचे आ गया तो कितना हो गया फोर। अब चलिए आपको कह रहा mod A minus B by two कितना होगा, okay mod A minus B by two कितना होगा, ओहो भाई साहब वन माइन <clears throat> यहाँ पे देखिए mod A minus B B by two आपसे पूछा गया है। हम्म, और देखिए यहाँ पे चल क्या रहा था, देखो भाई मिस्टेक हो गई है, यहाँ पे स्क्वायर आएगा, यहाँ पे स्क्वायर आएगा, यहाँ पे फोर आएगा, ये स्क्वायर आएगा, ठीक है ना। देखो तो ऐसी मिस्टेक मत करना भाई साहब, नहीं तो परेशान हो जाएगा, वहाँ तो इतना प्रेशर रहता है कि ढूंढते ही रह जाओगे। स्क्वायर स्क्वायर मत गोल कर देना, तो बहुत सावधानी के साथ करना। Sine theta by two is equal to under root क्या हो जाएगा, देखिए इसका स्क्वायर का अंडर रूट करोगे तो केवल बचेगा मॉड के अंदर A minus B upon four का रूट कितना टू, तो इसका करेक्ट आंसर ये पूछ रहा है ये कितना होगा, तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा साइन थीटा बाई टू, जो कि पहले भी किसी बच्चे ने यहाँ पे टिक लगा रखा है। ओके चलिए तो आगे बढ़ते हैं, डन। <clears throat> चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए कह रहा है कि y square equal to p x is a polynomial of degree three. कह रहा है y square equal to p x जो है ये पॉली डिग्री थ्री का पॉलिनोमियल है, then two d by d x y cube और आपके पास d square by d x square की वैल्यू क्या होगी। तो ऐसा क्वेश्चन मैं कहूँगा जो भाई प्रैक्टिस नहीं करके गया वो रो डालेगा इस क्वेश्चन में, मतलब ये क्वेश्चन जो है बहुत प्रैक्टिस मांगता है, तो इसको रीड बिफोर एग्जाम एक तरीके से ये क्वेश्चन जो है आपको घर से करके आना पड़ेगा तभी आपको ये बनेगा एक तरीके से। इसकी प्रैक्टिस ज़बरदस्त आपकी होनी चाहिए। न्यू टाइप का क्वेश्चन है, अल्ट्रा न्यू कहूँगा मैं, चलिए तो देखिए क्वेश्चन को कैसे पहचानेंगे। देखो भाई वाई स्क्वायर बैठा है और क्या मांग रहा है, d two y by d x two, मतलब कि दो बार का डिफरेंशिएशन मांग रहा है। ओके, और ऑप्शन में पी ट्रिपल डैश एक्स बैठा है, पी यहाँ बैठा हुआ है, देखिए मतलब तीन बार का अपन को डिफरेंशिएशन करना है, तब अपने पास पी ट्रिपल डैश एक्स आ जाएगा। चलो तो भाई एक काम करते हैं, अपन एक्सप्रेशन का उल्टा लिख लेते हैं और देखो जितने भी सारे ऑप्शन आ रहे हैं वो किसमें है, पी एक्स में, मतलब पूरे फंक्शन में इनकी सबकी पूंगी बजा देनी है अपन को। पी एक्स में लाना है मतलब वाई वाई का नाम निशान उड़ा देना, इनको धुआँ उड़ा देंगे सब अपन का। चलो भाई बढ़िया बात है, खेलते हैं क्वेश्चन के साथ में। तो सबसे पहले मैंने क्या लिखा, लो भाई पेन क्यों नहीं चल रही है, एक मिनट रुक जाओ। ओके ओके हम्म, आजा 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 भाई जल्दी आजा। तो चलिए खैर कोई बात नहीं, जब तक बैकग्राउंड में सिस्टम की प्रोसेस चल रही तो इसको अपन यहीं पर सॉल्व कर लेते हैं। देखिए ये क्वेश्चन हमको दिया गया है, क्वेश्चन में कह रहा है कि y equal to P y square equal to P x की एक घात तीन का बहुपद है। इंग्लिश में आ जाओ भाई। If y square equal to P x is a polynomial of degree three then इसकी वैल्यू आपको निकालनी। तो ध्यान से देखिए आपके पास P x equal to y square दिया गया है और आपको पी एक्स की तीन पावर में सारे के सारे ऑप्शन दिए गए हैं। यहाँ भी तीन पावर है, यहाँ भी तीन पावर है, यहाँ भी तीन पावर है और फिर इसके बाद एक कांस्टेंट दे दिया गया है। ठीक है, तो चलिए मतलब y की तीन पावर की तरफ हमको कूच करना है। तो आ जाइए क्वेश्चन को यहीं से उठा लेते हैं। तो देखिए भाई क्वेश्चन में क्या दिया गया है आपको, क्वेश्चन में दिया गया है कि y <clears throat> y square equal to P x दिया गया। तो सबसे पहले लिखता हूँ यहाँ पे ग्रीन बोर्ड में y square equal to P x. तो आइए कैसे सॉल्व करूँगा, मैं कहूँगा भाई साहब इसको पलट लो, पी एक्स इक्वल टू कितना हो गया वाई स्क्वायर। अब इसको डिफरेंशिएट कर दो आप एक बार, ओके, तो एक बार डिफरेंशिएट कर दोगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, आपके पास आ जाएगा पी डैश एक्स। तो पी डैश एक्स कितना होता है, दैट इज इक्वल टू, है ना, कितना हो जाएगा टू वाई, और डी बाई डी एक्स को क्या लिखते हैं अपन, वाई डैश लिखते हैं यहाँ पे, ठीक है ना। चलिए धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे, देखिएगा समझिएगा। तो टू वाई और d by two y into y dash हो गया। चलिए एक बार फिर से इसका डिफरेंशिएट करता हूँ मैं, P double dash x equal to कितना हो जाएगा, टू बाहर है, first function into second function का डिफरेंशिएशन जो कि हो जाएगा y double dash, okay, plus second function into first function का डिफरेंशिएशन फिर से वाई डैश हो गया, जिसको मैं लिख सकता हूँ टू बाहर हो गया, और ये क्या है y into y double dash और प्लस वाई डैश का होल स्क्वायर। बढ़िया बात है भाई, ये हो गया हमारे पास कितना डिफरेंशिएशन हो चुका है ना। ओके ओके ओके, चलो अब इसके बाद क्या करना है, पी ट्रिपल डैश करना है अपन को। क्या करना है, पी ट्रिपल डैश एक्स निकालना है और कोई सहारा ही नहीं निकालने का इसको, तो कैसे करेंगे पी ट्रिपल डैश एक्स। देखिए टू को बाहर बिठा लीजिए। अब देखिए इसमें फर्स्ट कितना आएगा, फर्स्ट इंटू सेकेंड का डिफरेंशिएशन यहाँ पे आ जाएगा, वाई का कितना हो जाएगा y triple dash, first into second का differentiation plus second function y double dash into first का डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा वाई डैश, ठीक है ना, y double dash into y dash plus कितना हो जाएगा, देखिए इसका हो जाएगा टू वाई डैश और इसका कितना हो जाएगा भाई साहब y double dash, hmm two y double dash. चलो देखते हैं कुछ हो सकता है कि नहीं हो सकता है। अब दो तो बाहर ही है, तो y into y triple dash हो गया, और ये देखिए वाई वाई डबल डैश मतलब दो बार हो रहा है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ y into y double dash और प्लस तीन वाई इंटू वाई का डबल डैश, ठीक है ना। चलिए ये ट्रिपल डैश है भाई, हाँ तो तीन बार डैश है। अब इसके बाद मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, देखिए ये निकल रहा है अपने पास P triple dash x, okay, P triple dash x हमारे पास इतना आ चुका है, तो इसकी वैल्यू आप संभाल करके रख लीजिए पी ट्रिपल डैश एक्स की। तो अल्टीमेटली मैं क्या लिख सकता हूँ, देखिए इसको, हम्म, तो अब हमारे पास जो क्वेश्चन है वो हमें कहाँ ले जाना चाह रहा है, देखिए अब हमारे पास जो क्वेश्चन है हमें कहाँ ले जाना चाह रहा है। क्वेश्चन हमें कह रहा है वाई इक्वल टू इतना है, अरे भाई पेन तो आ जा, आ गया, तो इतना है क्वेश्चन हमारे पास है ना, और इसकी डिग्री की वैल्यू डिग्री थ्री है और ठीक है वो तो चलता रहेगा, तो तीन बार इसको डिफरेंशिएट तो कर ही रहे हैं अपन। डिग्री थ्री है, अभी तीन बार इसको डिफरेंशिएट कर दिया क्योंकि क्वेश्चन में पी ट्रिपल डैश एक्स है। अब कह रहा है d two d by d x of y cube into d d d square by by d x square. अब ये टर्म उठा लो भाई साहब आप, two y two into d by d x y cube into y double dash. चलिए आइए, तो ये टर्म अपन उठा लेते हैं। तो हमारे पास क्या, किस टर्म को उठाने की बात की जा रही है, तो हम लिखते हैं अपन नाउ, हम्म, बट कंपटीशन में ऐसा आपको कुछ नहीं करना ना, वो मत लिखा। तो two times of d by d x of किसको टर्म को उठाने की बात की जा रही है, यहाँ पे है वाई क्यूब इंटू कौन सा टर्म आपको दिया गया है भाई साहब, वाई क्यूब के साथ आपको दिया गया है d square by d x square यानी कि वाई डबल डैश। चलिए तो टू, अब इसको फिर से डिफरेंशिएट कर देता हूँ मैं, तो first function into second function का differentiation, first function into y double dash का कितना हो जाएगा भाई साहब, वाई ट्रिपल डैश हो जाएगा, और फिर y double dash into three y square और साथ में वाई डैश हो जाएगा। चलो बहुत बढ़िया। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ देखिए, ये हमारे पास P double dash triple dash x है और जो भी हमारे पास ऑप्शन आ रहा है वो ट्रिपल डैश एक्स के टर्म्स में आ रहा है। तो यहाँ पे एक कमाल हम कर सकते हैं कि यदि मैं यहाँ से वाई स्क्वायर कॉमन ले लूँ, क्या ले लूँ कॉमन, वाई स्क्वायर कॉमन ले लूँ, तो मेरे पास देखिए वाई स्क्वायर कॉमन लेने के बाद मेरे पास यहाँ पे टू बचेगा। ओके, टू को मैं इधर लिख दूँ क्या, बिल्कुल लिख दूँ भाई। ये टू को मैंने पीछे रख दिया और टू को मैंने पीछे रखने के बाद मैंने वाई स्क्वायर कॉमन लिया तो मेरे पास ये क्या बच गया, वाई वाई ट्रिपल डैश और प्लस का, प्लस का क्या, प्लस का क्या, आ, प्लस का बचेगा अपने पास वाई डबल डैश थ्री और वाई और वाई डबल डैश। लो भाई थ्री वाई और वाई डबल डैश। देखो भाई सौभाग्य से ये जो वैल्यू आपको मिल रही है, ये जो वैल्यू है किसकी है, पी ट्रिपल डैश एक्स की है। ओके, ये जो वैल्यू मिल रही है किसकी मिल रही है, पी ट्रिपल डैश एक्स की मिल रही है। तो यहाँ पर मैं वैल्यू रख सकता हूँ that is equal to y square multiply by P triple dash x. Okay, और शुरुआत में देखिए आपको जो वैल्यू दी गई थी वाई स्क्वायर की कितनी दी गई थी, वाई स्क्वायर की वैल्यू आपको पी एक्स दी गई थी। ओके, तो आप यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर आप लिख सकते हैं P x multiply by P triple dash x. तो एक बहुत ही बढ़िया आपके पास रिजल्ट यहाँ पे आ चुका है। हम्म, क्या कर चुके हैं आप यहाँ पे, आपके पास रिजल्ट क्या बन चुका है, रिजल्ट आपके पास ये बन चुका है कि P x into P triple dash x जो आपका एक्सप्रेशन पूछा गया था। तो देखिए वैल्यू कितनी आएगी, P x into P triple dash x, मतलब करेक्ट ऑप्शन आपका क्या होगा, सी होगा, P x into P triple x. So this is done. <clears throat> Okay, चलिए देखिए अगला, अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, अगले कंसेप्ट को देखते हैं कि अगला जो क्वेश्चन है किस कंसेप्ट से सॉल्व होगा। तो देखिए अपने पास क्वेश्चन जो दिया गया है, क्या कहा गया क्वेश्चन में कि two to the power sine square x, सबसे पहले लिखा है two to power sine square x minus two की power cos square x equal to one के जो सोल्यूशन है, मतलब जनरल सोल्यूशन यहाँ पे पूछा गया है, टू की power sine square x minus two की power, power cos square x equal to किसने का, वन का जनरल सोल्यूशन आपसे पूछा गया है। ओके, तो सबसे पहले मैं इस क्वेश्चन को शॉर्ट ट्रिक से करने की आपको प्रयास करता हूँ। देखिए सबसे पहले यहाँ पे सोल्यूशन कितना दिया, के पाई, मतलब के इक्वल्स टू इंटीजर है और के पाई, तो सबसे पहले मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे x की x equal to k pi बोल रहा है, तो के की जगह इंटीजर लेने पर मेरे पास एक आंसर इसका कितना हो सकता है, जीरो हो सकता है, एक आंसर पाई की जगह पाई हो जाएगा। तो चलिए आंसर मैं यहाँ पर जीरो लेकर के देखता हूँ। तो देखिए टू की पावर साइन स्क्वायर जीरो, तो साइन जीरो कितना होता है, जीरो, मतलब टू की पावर जीरो, और माइनस कॉस जीरो कितना होता है, कॉस स्क्वायर जीरो वन होता है, तो ये भाई माइनस टू आएगा और ये वन के इक्वल है जो कि नहीं है, मतलब फर्स्ट ऑप्शन सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। ओके, देखिए टू की पावर जीरो हो जाएगा तो वन माइनस टू कितना आएगा, माइनस वन, जो कि सेटिस्फाई नहीं कर रहा, तो पहला ऑप्शन भी गया खाम से। चलिए दूसरे ऑप्शन में टू के प्लस वन, तो यदि के की जगह मैं वन रख दूँ तो सॉरी के की जगह यदि मैं जीरो डाल दूँ तो two into zero plus one pi यानी पाई रख के देता हूँ, तो साइन साइन पाई कितना होता है, ये देखिए इसको ऐसा बदल लो आप सेकंड वाला तो आपको अच्छा लगेगा। तो साइन पाई कितना होता है जीरो, मतलब टू की पावर जीरो, और कॉस पाई कितना होता है, कॉस पाई होता है माइनस वन, तो टू की पावर कितना हो जाएगा, बट माइनस वन का square one equal to one, तो one minus two equal to again one, भाई ये, ये भी पॉसिबल नहीं है, मतलब ये आंसर भी तेल लेने गया। तो दो आंसर अपने पास पॉसिबल है, अब देखते हैं अपन को कौन कौन से आंसर में आ रहा है। चलिए तो आइए देखते हैं हम लोग किस किस आंसर में आ रहा है। तो सबसे पहले k plus one by two pi, यदि मैं के की जगह वैल्यू रखता हूँ जीरो, तो देखिए के की जगह जीरो रखने पर मेरे पास कितनी आएगी, पाई बाई टू। मैं पाई बाई टू डालता हूँ तो टू इंट की पावर साइन पाई बाई टू यानी साइन नाइन्टी का स्क्वायर यानी वन का स्क्वायर टू हो गया, minus cos pi by two, cos pi by two कितना होता है जीरो, और टू की पावर जीरो का स्क्वायर कितना होता है भाई साहब जीरो वन होता है, तो two minus one equal to one, मतलब कि ये सेटिस्फाई कर रहा है।
और k equal to zero पर ये भी कितना आ जाएगा, वन बाई टू पाई आ जाएगा, तो ये भी सेटिस्फाई कर देगा। चलिए अब k equal to मैं कितना डालता हूँ, k equal to मैं डालता हूँ अपने पास में टू, ओके, वन डाल, जीरो डाल चुका ना, अब तो वन डालना पड़ेगा मुझे, ओके। तो k की जगह मैं वन डालता हूँ तो देखिए one plus one by two मतलब कितना आएगा, three by two pi, okay. तो k की जगह वन डालने पर कितना आ रहा है मेरे पास, थ्री पाई बाई टू। अब मैं चलिए साइन की वैल्यू डालता हूँ तो देखिए टू की power three pi by two sine nine, sine three pi by two one होता है, टू की power one minus cos pi by two कितना होता है अपने पास, टू की पावर जीरो जो कि हो जाएगा वन, तो अगेन कितना आ गया वन। बट यहाँ पे देखिए वन डालने पर कितना आ जाएगा, फाइव पाई बाई टू, मतलब थ्री पाई बाई टू की वैल्यू इसने स्किप कर दी है। तो इसका correct answer, more appropriate answer कितना होगा, के की one by two, k plus one by two pi that is equal to third option इसका मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन होगा। Okay, so this is done. चलिए अब इसके सब्जेक्टिव मेथड के बारे में मैं आपको जानकारी देता हूँ कि कैसे करेंगे सब्जेक्टिव मेथड। देखिए यहाँ पे कॉस स्क्वायर एक्स है, तो कॉस स्क्वायर एक्स को आप कितना लिख लेंगे, one minus sine square x. और इसके बाद टू की power sine square x minus two की पावर माइनस टू की power one minus sine square x. तो इसको मैं लिख सकता हूँ टू की पावर साइन स्क्वायर एक्स और माइनस टू की पावर वन और इन टू टू की power minus sine square x, ठीक है, इक्वल टू कितना वन। अब आप एक काम करिए कि टू की पावर साइन स्क्वायर एक्स को जेड मान लीजिए, ओके, टू की पावर साइन स्क्वायर एक्स को कितना मान लीजिए, जेड मान लीजिए। तो ये क्वेश्चन क्या बन जाएगा, ये क्वेश्चन बन जाएगा जेड माइनस टू और अपॉन में कितना हो जाएगा जेड इक्वल टू वन। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए और सॉल्व करने के बाद केसेस बना लीजिए, केसेस बनाने के बाद आपके पास आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो मैं इसलिए इसको मेथड को आपको मैंने रास्ता दिखा दिया, बाकी आप मेथड कर लीजिएगा। मेरा उद्देश्य ये है कि मैं आपका कॉम्पिटेटिव तेज करवाऊँ, इसलिए मैंने शॉर्ट ट्रिक पे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए ये क्वेश्चन है अगला। अगला क्वेश्चन पूछा गया आपके एग्जाम में कि singularity of the function f z equal to कितना होगा। तो सिंगुलरिटी के बारे में बात की गई, मतलब कॉम्प्लेक्स एनालिसिस का एक क्वेश्चन है। तो देखिए इस क्वेश्चन में जो यदि आप इसमें लिमिट लगाते हैं तो लिमिट, यदि आप लिमिट लगा करके पुट कर देते हैं जेड इक्वल टू वन, तो जेड इक्वल टू वन पे साइन वन अपॉन वन यानी कि साइन वन अपॉन जीरो यानी कि इन्फिनिटी, जो कि एक फाइनाइट वैल्यू देगा, तो इसको बोलते हैं आइसोलेटेड एसेंशियल सिंगुलैरिटी। तो इसके बारे में ज़्यादा जानकारी यहाँ पर मैं नहीं दूंगा, डिटेल लेक्चर आप मेरे कॉम्प्लेक्स एनालिसिस के लेक्चर में देख लीजिए। तो इसके लिए क-, क-, आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा आइसोलेटेड एसेंशियल सिंगुलैरिटी, ठीक है। चलिए दोस्तों देखिए अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन में क्या कह रहा है, क्वेश्चन में देखिए कह रहा है द द्विपद बंटन के एक यादृच्छिक चर के माध्य व प्रसरण क्रमशः चार एवं दो हैं। यदि क्वेश्चन की बात की जाए इंग्लिश में तो the mean and variance of the random variable having a binomial probability distribution are four and two respectively, then आपको बताना है कि probability x equal to one पर मान क्या होगा। ओके, तो सारी समस्याएं आपके सामने दी दी गई हैं। आपको probability x equal to one पर आपसे पूछा गया है, हिंदी में भी क्वेश्चन उपलब्ध है, अंग्रेजी में भी। चलिए आइए सॉल्व करते हैं। देखिए किस तरीके से मैंने यहाँ पे सॉल्व किया इस क्वेश्चन को। देखिए बर्नौली डिस्ट्रीब्यूशन का क्वेश्चन है। बर्नौली डिस्ट्रीब्यूशन में बर्नौली वितरण है जिसको कहते हैं बर्नौली बंटन में क्या कंडीशन होती है कि पी और क्यू जो होती है सफलताएं असफलताएं होती है, इनकी प्रोबेबिलिटी कितनी होती है वन, और एन क्या होता है नंबर ऑफ ट्रायल्स हुआ करते हैं। तो यहाँ पे एन पी मीन जो हुआ करता है एन पी होता है, N P equal to four है।
और वेरिएंस यानी कि विचरण जो होता है वो प्रसरण बोलते हैं जिसको N P Q equal to two है तो एन पी क्यू में एन पी का डिवाइड किया क्यू आ गया Q equal to one upon two Q की मदद से हमने पी भी निकाल लिया P equal to one upon two आ चुका है, अब एन की इक्वल टू फोर है तो एन की वैल्यू कितनी निकल आई, आठ निकल आई। अब एक्स इक्वल टू वन पर प्रोबेबिलिटी निकालनी तो एट सी वन पी की पावर वन और क्यू की power seven, eight C one one upon two into one upon two की पावर सेवन, सॉल्व करने पर आ गया वन अपॉन टू की पावर फाइव जिसको बोलते हैं हम लोग वन बाई थर्टी टू। तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, one by thirty two. Done. चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन बेहद ही प्यारा है, लीनियर इनइक्वालिटी का क्वेश्चन है। चलिए आइए देखते कैसे करते हैं। वैसे क्वेश्चन में मैंने लिखा भी है कि पीआरटी लेवल का क्वेश्चन है, बट आ गया है पीजीटी में आपके। देखिए कह रहा था longest side of the triangle is twice of the shortest side. तो मान लेते हैं कि कोई ट्रायंगल है, उसकी जो लॉन्गेस्ट साइड है शॉर्टेस्ट साइड का डबल है, मतलब कि टू एक्स है। ओके, एंड इसके बाद क्या कह रहा है कि and the third side is three centimetre longer, जो तीसरी साइड है तीन सेंटीमीटर लॉन्गर है। कह रहा the perimeter of the triangle is more than two hundred three, मतलब जो ट्रायंगल की पेरीमीटर है वो दो सौ तीन से ज़्यादा है। तो बताइए सबसे छोटी साइड कितने की होगी। तो ट्रायंगल की perimeter equal to sum of the all the side greater than two hundred three, तो फोर एक्स ये तो हो गया, टू तीन इधर चला गया तो टू हंड्रेड हो गया। Four x greater than two hundred मतलब एक्स ग्रेटर देन कितना हो गया फिफ्टी, तो मतलब सबसे छोटी साइड जो होनी चाहिए वो कितनी होनी चाहिए, पचास सेंटीमीटर से ज़्यादा होनी चाहिए। डन। चलिए गाइस देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, A committee is of the six to be chosen from the ten men and seven women, मतलब दस, दस मर्द हैं और छः, सात महिलाएं हैं, उनमें से छः लोगों की कमेटी का चयन करना है, सिक्स पीपल सेलेक्ट करने हैं। So out of ten man and seven women we have to select the six person. और कह रहा है as it have to at least three man and two women, मतलब तीन पुरुष होने चाहिए और दो महिलाएं होनी चाहिए, ये शर्त दी गई है। In how many different ways can be done, two particular women refuse to be in same committee, मतलब दो महिलाओं ने कह दिया कि हम एक साथ नहीं रहेंगे। ओके, तो बताइए, अ, हम कि, कैसे कितने केसेस हो सकते हैं। तो देखिए हम क्या करेंगे, टोटल कमेटी में से उन कमेटीज़ को हटा देंगे जिसमें दोनों महिलाएं साथ में आएंगी, तो हमारे पास वो कमेटी आ जाएंगी जिनमें वो दोनों साथ में नहीं है उसके केसेस। तो लिखा है total minus two women in the same committee के केसेस हटा दीजिए। तो देखिए अगर आपको तीन वुमेन और दो वुमेन सेलेक्ट करनी है तो किस तरीके के केस होंगे, एटलीस्ट की बात हो रही है, तो या तो तीन मैन होंगे तो थ्री वुमेन्स हो सकती हैं, मतलब मैन वुमेन बराबर हो गए यहाँ पे, और अगर आप मैन को बढ़ाते हैं तो टू वुमेन, इससे ज़्यादा कुछ हो नहीं सकता है क्योंकि एटलीस्ट आपको टू वुमेन बोला है तो कम से कम दो वुमेन, तीन हो चुकी हैं, चार हो नहीं सकती क्योंकि चार यहाँ पे करेंगे तो यहाँ पे दो, दो मैन आ जाएंगे, मगर मैन कितनी होनी चाहिए, तीन। तो केसेस बनाइए, total cases ten out of ten में से three, ten C three multiply by seven C three, first case इसको रिप्रेजेंट करेगा। Second case ten C four into कितना, सेवन सी टू हो गया ये, है ना। तो चार और दो छः लोग, छः लोग। अब इसमें से वो केस माइनस कर दीजिए जिसमें दोनों महिलाएं साथ में हैं। अब अगर दोनों महिलाएं साथ में आ चुकी हैं, सेवन में से टू साथ में आ चुकी हैं, तो उनको दोनों को परमिट, उनको दोनों को कॉम्बिनेशन में लेंगे ही नहीं। टोटल कितने में से, पाँच में से एक सेलेक्ट करना है, तो मैन तो उतने ही रहेंगे, ten C three multiply by five C one, क्योंकि दो लेडीज़ ऑलरेडी सिलेक्टेड हैं।
और दूसरा केस क्या है, अगर मैन चार है वुमेन दो हैं, तो मैन सेलेक्ट करने के ten C four multiply by already दो सेलेक्टेड हैं, है ना, तो क्या लिखेंगे, केवल वन केसेस। तो टोटल कितना हो गया देखिए, forty two hundred plus forty four hundred और minus six hundred plus two hundred ten, so total answer आ जाएगा eight six one zero minus eight hundred ten, that is equal to seven eight double zero is the correct answer. Done. Okay, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर कौन सा, सेवन एट डबल जीरो, भाई साहब सी ऑप्शन है, यहाँ पे ऑप्शन थ्री दिया हुआ है, दोनों हिंदी इंग्लिश में चेक कर लीजिए। डन। चलिए देखिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पे अगला क्वेश्चन दिया है एपीजीपी के कंसेप्ट का, कह रहा है person is to count forty five hundred notes, let a n denote the number of the notes that he count in the nth minute of a1, a2, a3, a10 equal to 150, a10, a11, a12 are in AP with common difference minus 2, find the total time he spent on counting 4500 note. भाई क्या बात कही जा रही देखिए, यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि A one, A two, A three up to A ten लेके एक मतलब कि 150 नोट बंदा काउंट करता है हर मिनट में। ओके, मतलब पहले में 150, दूसरे में 150, तीसरे में 10 मिनट तक 150 नोट ही काउंट करता है हर मिनट में। तो टोटल नोट कितने हो गए 10 मिनट तक के, 150 गुणे 10 बराबर 1500 नोट। ओके, उसने टोटल कितने नोट लाए थे, 4500 नोट, तो 4500 में से एक 1500 गए तो बच गए कितने भाई साहब, 3000 नोट बच चुके हैं। अब 3000 नोटों को देखिए किस तरीके से कहता है, कॉमन डिफरेंस माइनस टू के साथ वो करने लगता है। ओके, तो कॉमन डिफरेंस माइनस टू से यदि देखा जाए तो ए इलेवन पहला ग्यारहवें मिनट में कितने नोट वो गिनेगा, एक सौ अड़तालीस, एक सौ छियालीस करते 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 वो पूरे के पूरे कितने नोट गिन मारेगा, तीन हज़ार नोट गिन मारेगा। ओके, मतलब क्योंकि बच्चे कितने, तीन हज़ार नोट है ना, तो इस तरीके से आपको तीन हज़ार सम प्रोड्यूस करना है। तो मैंने मान लिया कि वो एन मिनट तक वो इस कार्यक्रम को करता है, एन मिनट तक। ओके, पहले मिनट में एक सौ अड़तालीस, दूसरे में एक सौ छियालीस, इस तरीके से एन मिनट आने तक उसके तीन हज़ार नोट पूरे खत्म हो जाते हैं। तो मैं क्या लिखूंगा, टोटल नोटों की संख्या equal to two N by two, two A plus N minus one into D. तो टू, देखिए एन मतलब एन मिनट्स हैं ये, N by two, two into A, A कितना है one forty eight plus N minus one into D कितना है माइनस टू, माइनस टू को खोल दिया तो यहाँ पे देखिए कितना आ जाएगा भाई, थोड़ी सी गलती कर दी यहाँ पे, माइनस टू एन आएगा। ओके, तो minus two N plus one है। ओके, ये हो गया देखिए, तो कितना हो गया तीन हज़ार, दो से दो फिर अच्छा अच्छा मैंने यहाँ पे दो कैंसिल कर दिया, इस वजह से वो गलती भी बराबर हो गई, तो उसको टू को आप कैंसिल कर दीजिए, सही हो जाएगा। तो यहाँ से टू मैंने कैंसिल कर दिया, इस वजह से कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। माइनस माइनस टू एन था और टू का टू कैंसिल हो गया तो माइनस एन, ठीक है, बिल्कुल सही है। अब ये कितना हो जाएगा देखिए अगले पृष्ठ पे देखते हैं, तो 150, यस यहाँ तक हम आ चुके थे। ओके, यस टू से टू को कैंसिल कर दिया तो ये टू कैंसिल हो गया, ये टू कैंसिल हो गया, तो अपने पास ये रिलेशन आ चुका था, यहाँ पे अटके थे हम। तीन हज़ार के बाद N into one upon one forty eight plus one कितना हो गया, one forty nine minus N, इसको सॉल्व कर लिया मेरे पास, तो एन की दो वैल्यू आ रही है माइनस चौबीस और मैं 125, मतलब दो बार सम का वैल्यू जीरो हो रहा है, तो जो पहला वाला होता है वही आंसर होता है, क्योंकि ये तो रिपीटिंग आंसर होता है। जब दोबारा टर्म्स को जोड़ दोगे, जिन लोगों ने प्रैक्टिस करी होगी वो जानते होंगे। तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, 24 तो हो गया भाई, और शुरू के 10 मिनट भी जोड़ देना, खुशी खुशी 24 मत करे आना, क्योंकि देखो ऑप्शन में गलती करवाने के लिए मेरे ख्याल से 24 तो रखना चाहिए क्वेश्चन को। ये लो भाई दे रखा है, है ना, घर में आओगे डब्बा गोल हो जाएगा, खुशी वहाँ तो हो जाएगी बहुत ज़्यादा, मगर वो फिर दिक्कत हो जाएगी। चलिए तो करेक्ट आंसर कितना हो गया, 24 प्लस 10 हो गया 34 मिनट। ओके यस, तो इसका करेक्ट आंसर कितना होगा जी, 34 minute is the correct answer. Done. चलिए जी अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन काफ़ी सरल दिखाई दे रहा है। ऑर्थोगोनली कट करने की कंडीशन है, तो क्या कंडीशन होती है, M one into M two equal to कितना हुआ करता है, माइनस वन। और भाई पेन पॉइंट भी दे रखे हैं तो कोई दिक्कत तो होने वाली नहीं, तो डी बाई डी एक्स निकाल दो। तो पहले वाले में क्या हो जाएगा, पहले वाले का जो स्लोप निकलेगा एम निकालने के लिए क्या कर दो भाई, डिफरेंशिएट कर दो, तो A D by D x plus two x equal to कितना हो गया, जीरो हो गया, मतलब D by D x equals to कितना हो गया, माइनस का two x upon a. Okay, इसको नाम दे दो कितने को, एम वन को, ये हो गया नंबर वन मार दो इसको। नंबर टू देखो भाई साहब, y equal to x cube लिख दो, अच्छा रहेगा, ठीक है। इसको डिफ्रेंशिएट कर दो तो d by D x equal to कितना हो गया, थ्री एक्स का स्क्वायर हो गया, नंबर टू हो गया। अब कह रहा है कि वन कॉमा वन पर जो ऑर्थोगोनली कट कर रहे हैं, तो M one into M two equal to minus one तो पहले मैंने लिख ही रखा है, तो माइनस टू वन की जगह वन रख दो, ए की जगह अपॉन ए, और इंटू थ्री इंटू वन का स्क्वायर थ्री हो गया, इक्वल टू कितना हो गया, लो भाई इक्वल टू कितना हो गया, माइनस वन, माइनस से माइनस उड़ा दो, तो two into three six equal to a हो जाएगा, सिक्स इक्वल टू कितना हो गया ए, तो ए की वैल्यू कितनी आ रही है भाई साहब, सिक्स आ रही है, जो कि ताला भी लगा हुआ है, बाकी बिल्कुल सही है, answer correct A equal to six, done. चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन तो मैंने इतने बार करवाया कि पूछो मत, मुझे खुद ही भूल गया कि मैंने कितने बार करवाया है। तो यदि देखा जाए one plus x one minus x की पावर एन, तो ये तो खुली नहीं है पहली वाली वन प्लस एक्स की पावर वन प्लस एक्स, और वन माइनस एक्स की पावर एन जो खुलती है इस तरीके से वन माइनस एक्स प्लस का एक्स स्क्वायर और माइनस एक्स क्यूब, और इस तरीके से चलते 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 ओके क्या हो जाएगा भाई साहब यहाँ पे प्लस माइनस प्लस माइनस, तो जो भी होगा माइनस वन की power n minus n n minus one into x की पावर एन माइनस वन और फिर माइनस वन की पावर एन इंटू एक्स की पावर एन, इस तरीके से खुलेगी। अब देखिए आपको किसका गुणांक चाहिए, एक्स की पावर एन का, तो एक्स के गुणांक, एक्स की पावर एन गुणांक देने की ताकत, कोफिशिएंट देने की ताकत एक्स की पावर एन का टर्म एक तो वन की है, तो उस समय वन किससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, माइनस वन की पावर एन। तो यदि मैं एक्स की पावर एन को बाहर ले लूँ तो सबसे पहले माइनस वन की पावर एन आएगा, और फिर एक्स किससे जा करके बढ़ेगा, एक्स की पावर एन माइनस वन से, तो एक्स जो है एक्स की पावर एन माइनस वन से बढ़ जाएगा। तो एक चीज़ यहाँ पे ध्यान देने वाली होगी, मैंने कोफिशिएंट बाइनोमियल के लिखे नहीं है, यहाँ पर जो बाइनोमियल कोफिशिएंट कितना आएगा, N C N minus one आएगा। क्या आएगा, N C N minus one. और पहले वाले में तो खैर फर्स्ट वाला जो है वन एक्स की पावर एन के साथ जाएगा, तो यहाँ पे एन सी एन भी आएगा। चलो लिख लो जानकारी के लिए एन सी एन, और यहाँ पे कितना आएगा N C N minus one, और यहाँ पे कितना आएगा माइनस वन की पावर एन माइनस वन। चलो बहुत बढ़िया। अब देखिए माइनस वन की power n minus one, minus one की पावर एन, यहाँ पे एक्स की पावर एन तो ठीक है, उसका तो हमको गुणांक चाहिए है। अगर मैं अंदर ही अंदर माइनस वन की पावर एन कॉमन ले लूँ तो बिल्कुल सही है। अब देखिए एन सी एन कितना होता है, वन ही होता है, तो यहाँ पे वन बच जाएगा। ओके, और देखिए यहाँ पे प्लस है और माइनस वन की पावर एन मैंने कॉमन ले लिया है, तो माइनस वन की पावर माइनस वन और N C N minus one भी कितना होता है, एन होता है, और माइनस वन की पावर माइनस वन जो कि कितना होता है, माइनस वन होता है। देखिए माइनस वन की पावर माइनस वन कितना आएगा, वन अपॉन माइनस वन हो जाएगा, तो जिसको अपन लिखेंगे एन। तो करेक्ट आंसर कितना हो गया, इसका जो गुणांक है वो हो गया माइनस वन की पावर एन और वन माइनस एन। तो भाई साहब ऑप्शन में देखो कौन सा है, C is the correct answer, minus one की power n one minus n, done. चलिए देखिए अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि sine square theta, sine square theta into sec square theta plus root three tan theta is equal to zero है, तो बताइए इसका सोल्यूशन क्या है। देखिए क्वेश्चन के थोड़े आंसर देख लिया करिए। यहाँ पर ऐसा लग रहा है जैसे कि देखिए ऑप्शन जो है ये साइन वाला सपोर्ट कर रहा है, ये तो साइन और दोनों में आता है, साइन में भी आता है, और ये भी क्वेश्चन किसमें आता है, साइन में ही आता है इस तरीके का, और एन पाई बाई टू ये तो खैर समझ में नहीं आ रहा है ये ऑप्शन है ना। तो वैसे आप चाहें तो एक दो वैल्यू रख करके देख सकते हैं। पाई बाई टू की यदि बात बोली जाए तो सेक पाई बाई टू कितना होता है, sec pi cos pi by two infinity हुआ करता है। तो ये ऑप्शन तो गया ही भाई साहब, पहले ही चला गया, ये तो खैर हो ही नहीं सकता, तुक्का मारना भी तो इसको हटा के तुक्का मारो। अब चलिए इसको मैं सॉल्व करता हूँ, तो मैं मतलब क्वेश्चन को एरा कि इसको साइन की टर्म में लेकर के आओ। ओके, तो देखिए क्या मेरे पास क्वेश्चन बन रहा है, यदि मैं साइन स्क्वायर थीटा थोड़ा नीचे लिखूंगा, अगर मैं लिखता हूँ साइन स्क्वायर थीटा और नीचे यहाँ पर यदि मैंने कर दिया कॉस थीटा, क्योंकि सेक थीटा इक्वल टू होता है one upon cos theta plus root three tan theta equal to कितना जीरो। तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, यदि मैं इसको टेन साइन के साथ एक डिजॉल्व कर दूँ तो ये मेरे पास बन जाएगा साइन थीटा इंटू कितना हो जाएगा tan theta plus root three tan theta equal to कितना हो गया, जीरो हो गया। अब मैंने यहाँ से टेन थीटा कॉमन ले लिया। ओके, टेन थीटा मैंने जैसे ही कॉमन लिया तो मेरे पास कितना आ गया, टेन थीटा मेरे कॉमन लेने पर आ गया sine theta plus root three equal to zero, sine theta plus root three equal to कितना जीरो, मतलब या तो ये जीरो होगा या तो ये जीरो होगा, दो में से एक चीज़ जीरो करनी पड़ेगी। तो यदि मैं टेन थीटा को जीरो करता हूँ, tan theta equal to zero करने पर मेरे पास आता है थीटा, इसका जनरल सोल्यूशन क्या होता है theta equal to n pi. और यदि मैं साइन थीटा प्लस थ्री को जीरो करता हूँ तो भाई ये तो नामुमकिन सी बात हो गई, sine theta is equal to minus three जो कि कभी हो नहीं सकता। तो आंसर क्या होगा, theta equal to n pi होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, डन। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि root of five plus twelve iota, मतलब आपको under root of five plus twelve iota मांगा जा रहा है। ओके, तो ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए चार ऑप्शन है, या तो सभी का वर्क करके देख लीजिए, तो तीन का स्क्वायर नौ होता है और दो का स्क्वायर माइनस का चार होता है, तो नौ में से चार गए तो कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, बिल्कुल सही है। तो उससे भी आप कर सकते हैं। और वैसे करने का तरीका देखिए, इसको एक तरीका और मेरे मन में जो सूझता है, मैं क्या करता हूँ, मैं पाँच को दिखता हूँ बारह, एक्चुअली बारह जो दिखता है मुझे कितना दिखता है, दो गुणे छः। ओके, ये थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया, इसको सही कर दूँ, तो दो गुणे छः यहाँ पे बनता है। तो देखिए यहाँ पर क्या बन सकता है, दो गुणे तीन और दो आई बन सकता है ना।
तो तीन और कितना हो गया? दो आई, ठीक है। अब देखिए ये पाँच और तीन प्लस दो आई ये बनाना है मेरे को, तो मेरे को क्या इस मतलब मैं इसको स्क्वायर की फॉर्म में लिखने की कोशिश कर रहा हूँ। तो इसको स्क्वायर की फॉर्म में लिखने के लिए <clears throat> कैसे मुझे करना पड़ेगा ये देखते हैं। हाँ, यहाँ पर आयोटा मत, आयोटा लगाना मत भूलिएगा, सब कुछ उसी का कमाल है। ओके, ये देखिए अब आप इसको कैसा लिख सकते हैं। अब देखिए आपके पास में ये है ए और ये है बी, ओके, ये है टू ए बी। तो आप इसे लिख सकते हैं, देखिए इसे ऐसे लिखना है आपको कि आपका काम चल जाए। इसे इस तरीके से लिखना है कि आपको आपका जो है काम चल जाए। तो थ्री का स्क्वायर यदि आप लेते हैं, थ्री का स्क्वायर, ओके, थ्री का स्क्वायर कितना होता है? नाइन होता है। थ्री के स्क्वायर नाइन में से पाँच बनाने के लिए क्या माइनस करना पड़ेगा? चार को माइनस करना पड़ेगा। मतलब यहाँ पे प्लस कितना लिखना पड़ेगा? प्लस टू आयोटा का whole square, plus two iota, क्योंकि नौ में से चार जाएगा तो पाँच हो जाएगा। और फिर इसके बाद में अपने पास टू ए बी तो है ही है, तो टू है, ए है, और यहाँ पर कितना आ गया? बी हो गया है। तो बी कितना है यहाँ पे? टू आयोटा है। चलिए तो ध्यान से देखिए कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा रूट के अंदर थ्री प्लस टू आयोटा का होल स्क्वायर। तो यदि रूट ले लूँगा तो कितना आ जाएगा? थ्री प्लस टू आयोटा ही आएगा। एक चीज़ याद रखिएगा, बट यदि यहाँ पर साइन प्लस हो तो इसके रूट का भी साइन कितना आएगा? प्लस आएगा। और बेस्ट तरीका ये भी है कि आप स्क्वायर करके देखते जाइए, तो यदि इसका स्क्वायर करेंगे तो नाइन आएगा, टू आई का हो जाएगा माइनस चार, और दो तीन छः और दोनों कितना बारह, तो बारह का आयोटा। तो करेक्ट आंसर यहीं से देखने को मिल रहा है। ये बेस्ट ऑप्शन है, और बाकी जो मेथड करेगा उसका तो भाई सब कुछ मत बोलो, तो इसलिए बेस्ट ऑप्शन तरीके से इसको करके जाइए, मज़ा आ जाएगा। चलिए डन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में दिया गया है one plus iota, one plus iota upon one minus iota की होल पावर एन। तो आपको इसका याद होगा, इसका फॉर्मूला सीधे मैंने शॉर्ट ट्रिक बता रखी है आपको कि कहीं भी आपको one plus iota upon one plus one minus iota दिख जाए, इसका मतलब कितना होता है? इसका मतलब आयोटा हुआ करता है। क्योंकि इसको सॉल्व करने पर आप देख लीजिए, यदि आप इसको रेशनलाइज करेंगे तो आपके पास में कितना आ जाएगा, इसके पास में रेशनलाइज करने पर आयोटा बन जाएगा। इसलिए याद कर लीजिए कि one plus iota upon one minus iota जो होता है आयोटा होता है। एक बार देख लीजिए, one plus iota upon one minus iota, जब इसको आप रेशनलाइज करेंगे तो ऊपर लेंगे वन प्लस आयोटा, नीचे लेंगे कितना वन प्लस आयोटा, तो ऊपर हो जाएगा वन प्लस आयोटा का होल स्क्वायर मतलब वन प्लस टू आयोटा और प्लस का कितना माइनस का वन, और नीचे कितना हो जाएगा वन माइनस वन आयोटा का स्क्वायर मतलब टू हो जाएगा। तो वन से वन कैंसिल, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, यहाँ पर आपके पास केवल आयोटा आ जाएगा। ओके, तो एक इसको ट्रिक बना लीजिए आप लोग डायरेक्टली कि one plus iota upon one minus iota equal to कितना होता है प्लस का आयोटा, और ऊपर अगर one minus iota upon one plus iota रहे तो आंसर कितना होता है माइनस का आयोटा। तो फिलहाल वन आयोटा आ चुका है और इसकी पावर कितनी चढ़ी है एन, और कह रहा न्यूनतम धनात्मक पूर्णांक, तो भाई साहब धनात्मक पूर्णांक में यहाँ क्या होना चाहिए चार, तो आंसर बिल्कुल सही लगाया जिस बच्चे ने लगाया है, करेक्ट आंसर इसका एन इक्वल टू फोर। तो ये हो गया क्वेश्चन डन।
चलिए अगला क्वेश्चन तो भाई प्यारा जनरल क्वेश्चन, जनरल नॉलेज का क्वेश्चन दे दिया है, नौवीं क्लास का क्वेश्चन या दसवीं क्लास का कह लीजिए। कह रहा है the curve for which the normal at every point passes through the fix point. कह रहा है वो कर्व बताओ जिस पर खींचे गए हर पॉइंट पर नॉर्मल। तो भाई साहब सर्कल ही एक ऐसा कर्व होता है जिसके हर पॉइंट पर नॉर्मल क्या होता है, उसकी त्रिज्या होती है, और त्रिज्या इसकी हर बार जो होती है एक फिक्स पॉइंट किससे होकर के गुजरती है, त्रिज्या यानी कि रेडियस किससे होकर गुजरती है, केंद्र से। तो ऐसा कर्व जिसके हर पॉइंट पर खींचा गया नॉर्मल इसके केंद्र फिक्स पॉइंट से होकर यानी केंद्र से गुजरता है, तो भाई साहब वो क्या होता है, वो वृत्त ही हुआ करता है। तो ये भी हो गया डन। चलिए देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है बहुत ही ज़बरदस्त है। ये कहेंगे कि ये क्वेश्चन जो है ये क्वेश्चन जेई मेंस लेवल का है, और दुख की बात ये कि इसमें की कोई शॉर्ट ट्रिक भी लगने वाली सी नहीं लग रही है। इसमें कह रहा कि अगर दिए गए इक्वेशन के कोई भी हल नहीं है तो आप बताइए के का मान कौन सी परिस्थितियों को संतुष्ट करेगा। तो कोई भी हल नहीं है तो देखिए सबसे पहले इस इक्वेशन को सिंपल फॉर्म में लिखूंगा, sine cube x plus sine inverse x plus cos inverse x, दोनों के क्यूब लगे हुए इक्वल टू मैं लिख सकता हूँ। इसमें फार्मूला लगा दिया मैंने a cube plus b cube equal to a, a plus b, a square plus b square minus a b. अब ये देखिए तो पाई, पाई बाई टू बन गया sine inverse x plus cos inverse x. इसको मैंने फिर कंप्लीटिंग द स्क्वायर लगा दी है, तो साइन इनवर्स एक्स का whole square cos inverse x का whole square two sine inverse x cos inverse x minus three cos inverse sine square x, sine inverse x cos inverse x. Pi by two बाहर भी है, पाई बाई टू का स्क्वायर अंदर बन जाएगा क्योंकि यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये होल स्क्वायर की टर्म बन गई है, minus three sine inverse x cos inverse x. आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए pi by two minus pi by two का square three sine x minus cos inverse x, और कहा गया है कि ये जो टोटल एक्सप्रेशन है इस एक्सप्रेशन की वैल्यू कितनी दी गई है, के पाई क्यूब। तो अब मैंने के पाई क्यूब को यहाँ पे एंट्री कर दी है, पाई से पाई कैंसिल कर गया तो क्या बच गया, के पाई स्क्वायर बच गया है। वन बाई टू अंदर बचा है, pi square by four three sine inverse x. यदि मैं कॉस इनवर्स एक्स को बदल देता हूँ pi by two minus sine inverse x, quadratic equation बनने की पूरी पूरी गुंजाइश है। वन बाई टू के इधर ले गया, टू का पे टू के pi square, pi square by four minus three pi by two. अब देखो यहाँ पे क्या कर दिया है मैंने, थ्री पाई बाई टू का multiply three pi by two sine inverse x और माइनस माइनस प्लस हो गया three pi by two, three की जगह थ्री, ओके यहाँ पे एक मिनट, पाई बाई टू तो है ही नहीं खैर, तो थ्री साइन इनवर्स एक्स का whole square equal to two k pi whole square. Quadratic equation बनाइए, इसको यहाँ ले जाइए तो minus three sine inverse x का होल स्क्वायर और plus three pi by two sine inverse x, okay, और इधर आ जाएगा तो minus pi square by four है, ये टू के पाई स्क्वायर। यदि इसको टी ले लीजिए क्योंकि अच्छा दिखेगा तो ये बन जाएगा minus three t square plus three pi by two t plus two k pi, pi square और माइनस का कितना pi square by four equal to zero. तो इसको एलसीएम ले लीजिए तो देखिए तीन चार का एलसीएम तीन, यहाँ यहाँ माइनस बारह plus six pi t plus eight k pi square minus pi square, ठीक है। अब इसके बाद क्या करते हैं, इसमें डिस्क्रिमिनेंट की कंडीशन लगाते हैं। तो देखिए इसको सिंप्लीफाई करके यहाँ तक तो लिख ही दिया था मैंने। अब इसके बाद डिस्क्रिमिनेंट के लिए आपको पता है कि नो सोल्यूशन की कंडीशन होती है डी लेस देन जीरो, तो b square minus four a c less than zero या b square is, is less than four a c. तो बी का स्क्वायर कितना बनेगा, टी का मल्टीप्लाई सिक्स पाई का स्क्वायर Okay, less than four, A की वैल्यू कितनी है माइनस ट्वेल्व, और सी की वैल्यू कितनी देखिए यहाँ पे, सी की वैल्यू यहाँ पे आ रही है कितनी, pi square eight k minus one. एक मिनट रुक जाइए, यहाँ पे देखिए, okay four a c, okay हाँ पाई स्क्वायर कॉमन ले लिया तो एट के माइनस वन, यहाँ से भी देख सकते हैं आप लोग, पाई स्क्वायर कॉमन लेने के बाद एट के माइनस वन, तो यहाँ सी की फॉर्म में मैंने उतार दिया इसको, तो thirty six pi square less than forty eight pi square, multiply कर दिया माइनस वन का वन माइनस एट के, तो क्या हो जाएगा वन माइनस एट के की तरफ ग्रेटर का साइन है तो one minus eight k greater than कितना हो जाएगा thirty six upon forty eight, eight k minus one मैंने माइनस का साइन का मल्टीप्लाई कर दिया तो minus three upon four, inequality changes हो गई, eight k minus three upon four plus one, तो eight k less than one by four, तो के की वैल्यू कितनी होगी one by thirty two, k less than one by thirty two, तो करेक्ट ऑप्शन आइए देखते हैं वन बाई थर्टी टू है कि नहीं है, k less than one by thirty two, तो देखिए वन बाई थर्टी टू तो डायरेक्टली नहीं दिया हुआ है, दिया हुआ है, ओके, तो ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा थ्री। तो एक ज़बरदस्त क्वेश्चन था ये, आईआईटी लेवल का क्वेश्चन है, इतना आसान नहीं था इसको कर पाना, ये प्रैक्टिस से ही संभव हो पाएगा। पहली बार आप सोच के जाएं कि केवीएस में जाएं और धुआं उड़ा दें, ऐसा कुछ नहीं हो पाता है, कुछ भी इतना जल्दी नहीं होता, आपको इसके लिए भयंकर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। चलिए तो हो गया इसका question k less than one by thirty two, आगे बढ़ते हैं, डन। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। अगला क्वेश्चन बेहद ज़्यादा क्रिटिकल, खूबसूरत और दिमागी खपत वाला है। तो देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है थर्टी वन सी जीरो का square, thirty one C one का square, thirty one C two का स्क्वायर, मतलब एक प्लस एक माइनस है। और ध्यान से देखिए, पहला क्वेश्चन है एन सी जीरो और दूसरा N C N minus zero, मतलब पहले से लास्ट वाला कट जाएगा, तो भाई ये तो शहीद हो गया, इसका आंसर ही कितना आ जाएगा, जीरो हो जाएगा। अगले वाले टर्म में देखिए बत्तीस सी जीरो है, बत्तीस सी वन है, बत्तीस सी टू है, इस तरीके से हो रहा है। मतलब इसमें एक क्या हो रहा है, माइनस हो रहा है, इसमें एक क्या हो रहा है, माइनस हो रहा है, और इसमें देखिए सारे के सारे प्लस हैं, मतलब ये वाली बात पक्की है कि ये वाला बड़ा होगा, ये वाला तो छोटा होगा, तो ये भी छोटा हो गया, तो ये भी गया ऑप्शन से। अब तीन और चार के बीच में लड़ाई है, ज़रा देख लीजिए, शुरुआत में ही पता चल जाएगा, तीन चार टर्म को देख लीजिए तो पता चल जाएगा आपको कौन सा बड़ा हो जाएगा। बत्तीस सी जीरो, बत्तीस सी वन, बत्तीस सी टू, बत्तीस सी थ्री। देखिए और यहाँ पे देख लीजिए चौंतीस सी जीरो, चौंतीस सी वन। तो देखिए ध्यान से, यहाँ पे केवल क्या हो रहा है, थर्टी टू सी वन जो है पॉजिटिव है और थर्टी फोर सी वन जो है यहाँ पे निगेटिव है। भाई बाकी टर्म में तो सारे के सारे में thirty four C thirty four positive आएगा, तो मतलब एक तरीके से लॉजिक लगाने से दिख रहा है कि साफ साफ कौन सा बड़ा होगा, फोर्थ वाला करेक्ट आंसर सबसे बड़ा होगा। कारण क्या है, क्योंकि देखो भाई इसमें तो बत्तीस केवल एक बार पॉजिटिव है ना, मतलब सभी बार पॉजिटिव है, और किसमें केवल एक बार निगेटिव है, है ना, तो इन इसका फ़र्क उतना बड़ा नहीं पड़ेगा, निगेटिव का फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि चौंतीस बड़ी संख्या है, तो जिसमें ज़्यादा कॉम्बिनेशंस बनेंगे, तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, फोर होगा करेक्ट आंसर, डन। तो क्वेश्चन केवल देख करके भी, बहुत सारे क्वेश्चन केवल देख करके ही करके आने वाले होते हैं, और उसको हम लोग देख करके बिल्कुल अपना नज़रिया एग्जाम में ऐसा बना लेते हैं कि हाय तौबा क्या हो गई है। तो ये थोड़े एक्सपीरियंस की बात होती है, जब एग्जाम में जाओ तो एकदम कूल होकर के पहले डिसाइड करो कि शॉर्ट ट्रिक क्या हो सकती है, क्योंकि वहाँ पे इतना ट्रेमेंडस प्रेशर रहता है कि अच्छे अच्छे बर्बाद हो जाते हैं, पिघल जाते हैं। इस तरीके से थोड़ा ध्यान दे के देखना चाहिए।
चलिए देखिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला जो क्वेश्चन है बेसिक नंबर सिस्टम की अप्रोच वाला सिस्टम क्वेश्चन है, मतलब इसमें नंबर सिस्टम की आपको बेह-, बेहतरीन समझ होनी चाहिए तो आपसे बनेगा, इसके लिए नंबर सिस्टम की प्रैक्टिस आपकी होनी चाहिए। तो देखिए किस तरीके से कैसे करते हैं क्वेश्चन को। कह रहा है if the integers m and n are chosen random from the numbers one to hundred then the probability that a number, uh, from the, uh, number of the form seven to the power m plus seven to the power n is divisible by five. आपके पास ये क्वेश्चन दिया गया है कि जो, अ, इस तरीके से ये क्वेश्चन लिखा हुआ है, देखिए if the integers m and n are chosen at random from the numbers between one to hundred, मतलब एक से लेके सौ के बीच में आपको दो नंबर चुनाव करने हैं, एम और एन, एम और एन, और क्या आइडिया दे रहे हैं एम और एन, इस तरीके से चुनाव करने हैं एम और एन दो नंबर का कि जो सेवन की पावर एम है और सेवन की पावर एन है, इनका जो योग आ रहा है, इनका जो सम आ रहा है वो डिविजिबल बाई फाइव आ रहा है। ओके, डिविजिबल बाई कितना आ रहा है, फाइव आ रहा है। तो बताइए कि कुल एम और एन के चुनाव की संख्या बताना है आपको, जिससे कि योग कितना आ जाए, फाइव आ जाए, बताना है आपको। अ, तो मैं कह रहा था दोस्तों, देखिए इस जो क्वेश्चन से आपको जो रियल नंबर वाकई में कितना खूबसूरत है आपको देखने को मिलेगा। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है और बहुत ज़्यादा कंसेप्ट डेवलप कराएगा आपके ये क्वेश्चन। तो क्या कह रहा है, if the integers m and n are chosen at random from the numbers between one and and hundred, then probability that the number of the form seven to the power m, uh, plus seven to the power n divisible by five. कह रहा है कि आपको एम और एन के कितने जोड़े आपको बनाने पड़ेंगे जिससे कि सेवन की पावर एम प्लस सेवन की पावर जो एन होगा वो किससे डिवाइड हो जाएगा भाई साहब, फाइव से। कह रहा है कि कितने एम और एन के पेयर चूज किए जाएँ, ठीक है ना, जिससे कि ये नंबर जो है फाइव से डिवाइड हो जाए। चलिए क्वेश्चन को करेंगे तभी समझ में आएगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने स्टार्ट किया कुछ इस तरीके से कि मान लो कह रहा है कि सेवन की पावर फाइव एम और सेवन की पावर एन की जो जोड़ी है, है ना, ये जो है किससे डिवाइड हो जाए, फाइव से डिवाइड हो जाए। अभी शुरुआत में इस क्वेश्चन को आपको देखने के लगेगा क्योंकि दो नंबर है एम और एन, तो और एम और एन की दो की जोड़ी अपन को इस तरीके से बनानी पड़ेगी। मतलब फाइनल कॉम्बिनेशन आपके पास ऐसा लग रहा होगा देखने पर क्वेश्चन में कि हंड्रेड सी टू आएगा, क्योंकि प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है तो आपको ऐसा लग रहा होगा कि हंड्रेड सी टू आएगा, बट ऐसा नहीं है, हंड्रेड सी टू नहीं आएगा। ऑप्शन में भी कोई मैच नहीं हो रहा है इस तरीके का। देखिए क्वेश्चन कैसे करेंगे, बड़े आसान से देखिए। तो मैंने सबसे पहले मान लिया कि हंड्रेड सेवन की पावर एम और सेवन की पावर एन, तो एक केस में मैंने ये मान करके चल लिया कि एम बड़ा है एन छोटा है, तो सेवन की पावर एन का मैंने डिवाइड दे दिया, तो सेवन की पावर एम प्लस एन सेवन की power m minus n, seven की पावर एन कॉमन आ गया, plus one upon five equal to k, तो सेवन की power m minus n plus one equal to five k. Okay, आप ध्यान से देखिए, मतलब m minus N के हमको वे जोड़े बनाने हैं जिनमें हम वन ऐड करें तो हमारे पास कितना आ जाए, पाँच का मल्टीपल आ जाए, एक है ना, पाँच का मल्टीपल, या ये कह लीजिए कि सेवन की power m minus n plus one में हम डिवाइड करें पाँच का, है ना, तो पाँच का डिवाइड पूरा पूरा चला जाए। अब ध्यान से देखिए, m minus N के हम ऑर्डर्स चुनते हैं पूरे दिए गए नंबर में, तो हमारे पास जो टोटल नंबर कितने दिए हैं, एक से लेकर के सौ। ओके, एक से लेकर के सौ, तो क्या हो सकता है देखिए, अगर m minus n, m minus n हमने उठाया है कुछ इस तरीके से, दो नंबर m minus N उठाए कि उनका डिफरेंस कितना हो जाए, वन हो जाए। ओके, तो सेवन की पावर m minus N का डिफरेंस वन हो गया, तो सेवन की पावर सेवन और सेवन प्लस वन कितना हो जाएगा, यदि इसके यूनिट डिजिट की बात करें तो एट आ जाएगा। और एट जो होता है, यहाँ फाइव को मैंने नीचे भेज दिया तो इसको थोड़ा सा सही कर दो, एक के बचेगा केवल। ओके, तो एट सेवन की power one seven plus one जो हो जाएगा वो डिवाइड नहीं होगा। तो कुल मिला के आपको क्या चाहिए, के के फॉर्म में या तो आप इकाई का नंबर आपको या यूनिट डिजिट या तो पाँच चाहिए या तो जीरो चाहिए। तो देखिए, तो सेवन की पावर में आपको या तो पाँच चाहिए है या तो जीरो चाहिए है। तो देखिए, तो अपने पास क्या रास्ता है, सेवन की power m minus n plus one equal to five k होना चाहिए। चलिए, तो सेवन की पावर वन कितना हो गया, सेवन हो गया, कोई फ़ायदा नहीं है। सेवन की पावर टू यदि हम करते हैं तो सेवन की पावर टू कितना हो जाएगा, फोर्टी नाइन, और फोर्टी नाइन में हम एक ऐड करेंगे प्लस वन ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, फिफ्टी, दो के डिवाइड हो जाएगा। मतलब टू क्या कर रहा है, सपोर्ट कर रहा है। फिर कौन सपोर्ट कर रहा है, देखिए सेवन की पावर अगर मैं थ्री कर दूं, ओके थ्री कर दूं, देखिए तो थ्री आ रहा है यूनिट का place, three plus one four हो जाएगा जो कि सपोर्ट नहीं करेगा। सेवन की पावर फोर में यूनिट प्लेस फिर से वन आएगा, वो भी सपोर्ट नहीं करेगा। सेवन की पावर फाइव में यूनिट प्लस सेवन आएगा और वो भी सपोर्ट नहीं करेगा क्योंकि वन कर, ऐड करने के बाद आठ हो जाएगा जो कि सपोर्ट नहीं करेगा। सेवन की पावर सिक्स में यूनिट प्लेस फिर से नाइन आएगा जो कि वन करने पर टेन प्रोड्यूस करेगा, मतलब कि ये सपोर्ट कर रहा है। तो ओके, तो पहले कितने पावर सपोर्ट किया, एम माइनस एन की वैल्यू टू ने, फिर एम माइनस एन की वैल्यू सिक्स ने, फिर अगला जो सपोर्ट मिलेगा वो कितने बाद, चार के बाद मिलेगा, छः चार दस के बाद आपको सपोर्ट मिल रहा है। मतलब एम माइनस एन के जो पेयर आपको सपोर्ट कर रहे हैं वो किसके लिए सपोर्ट कर रहे हैं, दो के लिए, छः के लिए, दस के लिए, चौदह के लिए। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ two plus four p. Okay, two plus four p including अगर पी की वैल्यू आपको जीरो लेनी पड़ेगी, हालांकि यहाँ पर आप पी से आपने वन से स्टार्ट किया क्योंकि ये ए पी बन रही है, तो पी की वैल्यू बट जीरो पे भी सपोर्ट कर रहा है, इस चीज़ को हम ध्यान रखेंगे। तो देखिए क्या रूल है भाई साहब, two plus four p, m और एन का जो कॉम्बिनेशन है टू प्लस फोर पी जो एम और एन ले रहे हैं आप, है ना, वो इस तरीके से ले रहे हैं क्योंकि टोटल नंबर क्या है, हंड्रेड है।
टोटल नंबर क्या है? हंड्रेड है। तो टू प्लस फोर पी का जो सम बनेगा वो क्या होना चाहिए? हमेशा हंड्रेड से कम होना चाहिए, क्योंकि एम माइनस एन दिया गया है, दो नंबर्स आपको लेने हैं। ओके, तो टू प्लस फोर पी का सम जो है हमेशा क्या है? हंड्रेड से कम होना चाहिए। तो इस तरीके से अपने पास में four P less than ninety six आ जाएगा, मतलब पी की वैल्यू क्या होनी चाहिए? चौबीस नंबर से कम होंगे। मतलब ये देखो यहाँ पे आप जो है काउंटिंग पे जाओ, ये काउंटिंग की बात हो रही है कि ऐसे इतने नंबर अपन को काउंटिंग में लेने हैं, इतने नंबर काउंटिंग में लेने हैं कि एम माइनस एन जो है अपने पास कितने नंबर टोटल काउंटिंग में? हंड्रेड। ओके, तो हंड्रेड से कम लेने हैं अपन को, जितने भी नंबर्स लेने हैं two plus four P hundred से कम, तो अपने पास कितना आ गया? ट्वेंटी फोर कॉम्बिनेशंस बन गए अपने पास में, ठीक है ना, कि ट्वेंटी फोर। अब ध्यान से देखिए, एक अपने पास में p equal to zero पर भी था, तो p equal to zero support करेगा, तो ट्वेंटी फोर वे वाले और p equal to zero, क्यों p equal to zero रख दोगे तो m minus N की वैल्यू कितनी आ जाएगी? टू आ जाएगी, ठीक है ना। और सेवन की पावर टू प्लस वन कितना होता है? फिफ्टी होता है। ये देखो मैंने लिखा रहा उनचास प्लस एक इक्वल टू पचास। तो टोटल अपने पास कितने कॉम्बिनेशंस बन गए भाई साहब? देखो ये तो चौबीस थे और एक पच्चीस, तो आंसर प्रोबेबिलिटी कितनी आएगी? पच्चीस बटे सौ। ओके, कितनी आएगी आंसर? पच्चीस बटे सौ। तो भाई साहब तोते उड़ा देने वाला क्वेश्चन है, बहुत ही दिमाग लगाने वाला क्वेश्चन है, तो ऐसे क्वेश्चन को घर से ही करके जाना होगा। और कहते हैं नंबर सिस्टम की प्रैक्टिस बहुत धांसू होनी चाहिए, नहीं तो नंबर सिस्टम का क्वेश्चन ऐसा आ गया तो फिर तो भगवान ही मालिक है। चलो भैया आगे बढ़ते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद, आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन अगला करेंगे। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन तो बहुत ही ईजी आया हुआ है, कह रहा है कि f x equal to cos x minus sine x का modulus f dash pi by three की इक्वल टू की वैल्यू निकालनी है। तो सीधे फंक्शन का ग्राफ देख लीजिए, यहाँ पे मैंने बनाया भी है। कॉस एक्स का ग्राफ देखिए फोर्टी फाइव तक नीचे चला जाता है इससे फोर्टी फाइव के बाद, और साइन एक्स का ग्राफ उठ जाता है, मतलब फोर्टी फाइव सिक्सटी डिग्री तो बाद में ही आएगा ना, मतलब सिक्सटी डिग्री के लिए जो कॉस एक्स होगा छोटा होगा और साइन एक्स होगा जो बड़ा होगा। ओके, तो छोटे में से अगर आप बड़े को घटाओगे तो क्या आएगा? माइनस आएगा। ओके, तो इसलिए मॉडुलस का साइन किसमें ब्रेक हो जाएगा? माइनस में ब्रेक हो जाएगा। तो minus of cos x minus sine x, तो फंक्शन क्या बनेगा हमारा इस सिचुएशन के लिए? Sine x minus cos x. अब इसका डिफरेंशिएशन कर दीजिए तो साइन एक्स का कॉस एक्स और माइनस कॉस एक्स का plus sine x, value put कर दीजिए पाई बाई थ्री की, तो आंसर आ जाएगा root three plus one by two. बेहद सामान्य क्वेश्चन है, बहुत आसान, डन। चलिए तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है यहाँ पे। अगला question, question number 133, the function f is given by f x equal to sine x square upon x whenever x is not equal to zero and zero whenever x is equal to zero. कह रहा है कि बताइए चेक करना है कि फंक्शन कंटिन्यू, मतलब इसमें डेरिवेबिलिटी कंटिन्यूटी सारे का सारा चेक करना है। ओके, तो देखिए सबसे पहले यदि आप कंटिन्यूटी की बात करें तो साफ साफ दिख रहा है कि फंक्शन कंटिन्यूअस हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि जब आप इसको सॉल्व करोगे कंटिन्यूटी के लिए तो आप यहाँ पे साइन एक्स स्क्वायर तो ठीक है भाई, आप यहाँ पे क्या बैठा है एक्स है, तो एक्स स्क्वायर को मेंटेन करने के लिए आप यहाँ पे एक्स बनाओगे और एक्स जीरो है तो चाहे लेफ्ट करो चाहे राइट करो, कंटिन्यूटी के लिए इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, हमेशा एक्स की वैल्यू जीरो आ जाएगी। तो कंटिन्यूअस तो आ गया, मतलब कंटिन्यूअस तो है।
ओके, ये वाला ख़त्म हो गया ऑप्शन, तो मतलब दो ऑप्शन अपने सामने है, कंटिन्यूअस होकर डिफरेंशिएबल है या डिफरेंशिएबल नहीं है। अच्छा, एक चीज़ अपन और कर सकते हैं, अपन डायरेक्टली डिफरेंशिएबिलिटी पर हमला कर दें। अगर डिफरेंशिएबिलिटी पर डायरेक्टली अपन हमला कर देते हैं और डिफरेंशिएबल हो जाता है तो आपको पता होगा डिफरेंशिएबल फंक्शन ऑलवेज कंटिन्यूअस होता है। तो इसके लिए आपको राइट हैंड डेरिवेटिव और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव निकालना पड़ेगा। चलिए आइए अपन राइट हैंड डेरिवेटिव निकालते हैं। तो क्या होता है लिमिट, अगर आपके पास पॉइंट ए होता है तो राइट हैंड डेरिवेटिव का फार्मूला होता है, मैं एक बार लिख देता हूँ सभी बच्चों के लिए। Limit h tends to zero f of a plus h minus f of a upon कितना होता है एच। बट फिलहाल ए की जगह कौन खेल रहा है, जीरो खेल रहा है, तो f of zero plus h minus f zero upon h. तो फिलहाल f of zero plus h मतलब एच की जगह जो वैल्यू जाएगी वो कितनी जाएगी, sine h square upon h, क्योंकि एच की जगह जीरो प्लस एच की जगह अपने पास में एच आ जाएगा, sine h h square upon h minus zero upon कितना आ जाएगा एच, इस एच के साथ एच चला जाएगा, sine h h square upon h square standard limit लग जाएगी जिसकी वैल्यू कितनी होगी वन। तो आपका f dash zero plus h यानी कि राइट हैंड डेरिवेटिव कितना आ चुका है, वन आ चुका है। अब आइए लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव जिसको f dash a minus h, तो फिलहाल जीरो माइनस एच की बात करेंगे, limit h tends to zero f of zero minus h minus h minus f zero upon minus का एच। तो f of zero minus h मतलब जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ वहाँ माइनस एच रख दीजिए, तो माइनस एच का स्क्वायर अपॉन एक्स की जगह minus h upon minus h, ये माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, अंदर वाला भी प्लस एच स्क्वायर हो गया। स्टैंडर्ड लिमिट से फिर से वैल्यू कितनी आ गई इसकी, वन आ चुकी है, मतलब राइट हैंड डेरिवेटिव और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव दायां अवकलज और बायां अवकलज बराबर है। इसका मतलब एक्स इक्वल टू जीरो पर ये सतत भी है और अवकलनीय भी है, तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, फर्स्ट ऑप्शन होगा। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। ओके, तो ये सतत भी है और अवकलनीय भी होगा, तो ये क्वेश्चन हो गया डन। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन जो है रिंग थ्योरी से दिया गया है। क्या कह रहा है अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 134 को पढ़ते हैं। Let's see. Okay, सी कह रहा है कि जीरो से लेकर वन तक का एक सेट दिया गया है, जीरो से लेकर वन तक में be a set of all continuous function define in the interval zero to one में कंटिन्यूअस फंक्शन के डिफाइंड है। On this plus and dot are defined. Okay, if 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 on this set plus और डॉट डिफाइंड है, दो ऑपरेशन एक प्लस है और एक डॉट डिफाइंड है, तो बताइए कि जो अपना जो होगा सेट जो होगा, जो कंटिन्यूअस फंक्शन जो होगा किस टाइप का होगा। एक फील्ड होगा, ओके, एक है an integral domain but not a field, एक इंटीग्रल डोमेन होगा मगर फील्ड नहीं होगा। Okay, a group but not a ring, एक ग्रुप होगा मगर रिंग नहीं होगा। A ring but not an integral domain, तो एक रिंग होगा और इंटीग्रल डोमेन नहीं होगा। तो इसकी डायरेक्टली प्रॉपर्टी क्या होती है याद कर लीजिए कि ये एक रिंग होता है परंतु यह इंटीग्रल डोमेन नहीं होता है। तो ये रिंग थ्योरी में आपको मैंने डिटेल में पढ़ाया है, वहाँ पर जा करके आप प्लीज़ लेक्चर देख करके इसको समझ लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं।
चलिए जी, देखिए अगला क्वेश्चन बेहद खूबसूरत है, स्टैटिस्टिक्स का क्वेश्चन है 135। क्या कहा जा रहा है, if the mean and standard deviation of 100 items, मतलब टोटल 100 आइटम्स कितने दिए हैं, एन कह लो या सिग्मा एफ आई कह लो, कितने दिए गए हैं, 100 आइटम दिए गए हैं, इनका मीन दिया गया है 50, मतलब क्या बोलते हैं मीन को, X bar, X bar equal to 50 दिया गया है, एंड, एंड इसका जो स्टैंडर्ड डेविएशन सिग्मा दिया गया है, सिग्मा कितना दिया गया है, 4 दिया गया है। Okay, then the sum of the product of the square of each of the item and its frequency. तो आपको क्या रहा है, सम निकालना है, मतलब करस्पॉन्डिंग एक्स आई का स्क्वायर इंटू एफ आई जिसको बोल देते हैं, या इसको sigma F I X I square की वैल्यू आपको निकालनी है। थोड़ी सी ट्रिक लगानी है, देखिए क्या करेंगे, आपको वैल्यू क्या होती है, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे वैल्यू आपको वेरिएंस की दी गई है, कितना निकालेंगे, 4 का स्क्वायर 16, तो यहाँ पे वैल्यू फॉर्मूले में वैल्यू रख दीजिए, फॉर्मूला होता है six sixteen, sigma F I X I का स्क्वायर आपको कैलकुलेट करना है, तो इसको ऊपर अलग कर लो, सिग्मा एफ आई कितना हो जाएगा 100, और माइनस मीन आपको कितना दिया गया है, मीन आपको दिया गया है, यहाँ मैंने लिखा था 50, तो 50 का स्क्वायर कितना हो जाएगा भाई 2500, तो 2500 और इधर कितना है भाई साहब वेरिएंस कितना निकलेगा, 4 है ना वेरिएंस, ओके वेरिएंस कितना आपके पास में 4, तो 2500 अब सबसे पहले क्या करिए, यहाँ पे देखिए 2500 है तो 2500 इधर पे चला जाएगा, है ना, सबसे पहले 2500 इस तरफ चले से चला जाएगा, तो 2500 और 16, या एक काम करिए यदि 100 का पूरे मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके लिए कैलकुलेशन थोड़ी ईजी हो जाएगी। यहाँ कर दीजिए 1600 और माइनस यहाँ पे सॉरी इक्वल टू हो जाएगा कितना, sigma F I X I का स्क्वायर, और यहाँ पे माइनस माइनस का हो जाएगा पच्चीस डबल जीरो और एक बार और डबल जीरो, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पे पच्चीस डबल जीरो डबल जीरो में ऐड हो जाएगा कितना 1600, तो equal to sigma F I X I का स्क्वायर, तो आंसर आ गया कितना पच्चीस और सोलह डबल जीरो। तो देखिए बहुत ही कम मेहनत से क्वेश्चन का आंसर आ चुका है पच्चीस सोलह सौ, ठीक है ना, done, A, A is the correct answer. चलिए देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, थोड़ी बड़ी स्क्रीन में ले लेते हैं क्वेश्चन को। यस ये देख लीजिए, कह रहा है three distinct number X Y Z, X comma Y comma Z, तीन नंबर हैं X comma Y comma Z, form है G P in order that, in order. तो सबसे पहले देखिए क्वेश्चन में जो भी लिखा रहता है उसका बहुत मतलब होता है। तीन भिन्न संख्याएँ मतलब एक्स और वाई और जेड आपस में कभी इक्वल नहीं हो सकते हैं, और एक्स वाई जेड आपस में इक्वल होंगे कब, जिस समय आर की वैल्यू क्या होगी, 1 होगी। ओके, तो गुणोत्तर श्रेणी का सर्वानुपात पूछा गया, तो आर कभी 1 नहीं होगा, तो मतलब ऑप्शन कभी ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। ले भाई मजे आ गए। तो तीन नंबर कभी बराबर होंगे जीपी में तब होंगे जब बराबर होंगे, तब जब आर की वैल्यू 1 होगी, मतलब ऑप्शन जो होगा या तो ये होगा या तो ये होगा, एक चीज़ तो ये हो गई। ओके, गुणोत्तर श्रेणी बनाते हैं और संख्याएँ X plus Y, Y plus Z, Z plus X समांतर श्रेणी में है, तो गुणोत्तर और सर्वांतर गुणोत्तर श्रेणी का सर्वानुपात आपको फाइंड करना है। In English three distinct number X Y Z are form GP in that order, in that order and the number this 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 form an AP in the in that order, find the common ratio of the GP, ये फाइंड करना आपको, ठीक है।
So first thing you have given कि भाई डिफरेंट नंबर्स हैं तो आर की वैल्यू वन को एक्सक्लूड कर दो, मतलब ऑप्शन ये नहीं है, ये नहीं है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। ओके चलिए अब देखते हैं क्या होगा करेक्ट ऑप्शन। इसके लिए सॉल्व करते हैं हम। तो, तो हमने मान लिया we have the three number X Y Z, so G P के फॉर्म में मानना है तो एक्स इक्वल टू एक्स है, वाई इक्वल टू कितना होगा X R and Z equal to X R square. Now condition लगा दो जी पी की, वेरी सिंपल। तो Y plus Z equal to X plus Y plus Z plus X, मतलब two times of Y plus Z equal to कोने वालों का सम होगा। अब इसको आप बहुत ही सिंप्लीफाई तरीके से आराम से सॉल्व कर लीजिए। तो आर की दो वैल्यू आ गई, एक वन आ गई और एक माइनस टू आ गई। तो आपको पता है कि माइनस वन तो हो नहीं सकती है, तो ये ऑप्शन भी गया, ये भी गया। तो करेक्ट आंसर क्या होगा अपने पास में, माइनस टू। तो करेक्ट आंसर क्या है, माइनस टू, क्योंकि वन लेने पर परिस्थिति गलत बन रही है। ओके, एक्स वाई जेड तो उन्हें इक्वल हो जाएंगे। तो याद रखिएगा क्या सीखने को मिल रहा है कि क्वेश्चन की एक एक लाइन बड़े आराम से पढ़ा करिए, उसमें दी गई हर एक छोटी से छोटी बात का बड़ा महत्व होता है। डन। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन पढ़ेंगे। देखिए कह रहा है if A B and C are positive and unequal, A B C जो है पॉजिटिव हैं और अनइक्वल हैं, तो बताना है आपको कि इसकी वैल्यू क्या होगी, greater than zero, less than zero, one, less than one. मतलब आपको कुल मिलाकर के यहाँ पर जो वैल्यू आपसे पूछी जा रही है कि उसकी वैल्यू आपको बतानी है, पॉजिटिव है अनइक्वल है, तो आप ए बी सी की कोई भी वैल्यू रख दीजिए और इसका आंसर आ जाएगा। मतलब चिन्ह पर बात की जा रही है या नंबर के वन से छोटे होने या वन से बड़े होने की बात की जा रही है, तो वन से बड़ी है, पॉजिटिव एंड अनइक्वल, सॉरी ये नहीं कहा है कि वन से बड़ी है, तो आप ए की वैल्यू वन ले लें, बी की वैल्यू टू ले लें और सी की वैल्यू थ्री ले लें, इतना ही काफ़ी आंसर निकालने के लिए। तो डेल्टा is equal to कितना आ रहा है, देखिए वन टू थ्री आ जाएगा, यहाँ पे है कितना टू है, ये थ्री है, यहाँ पे वन है, और यहाँ पे कितना आ जाएगा थ्री है, वन है, टू है। चलिए इतने को ही सॉल्व कर दीजिए, आंसर आ जाएगा वन, थ्री टू जा सिक्स और माइनस का वन, माइनस का टू हो जाएगा दो और गुणे दो चार और माइनस का तीन, और फिर तीन दो एकम दो और तीन दिया नौ। तो चलिए आंसर कितना आ गया, सिक्स में से वन गए, यहाँ पे फाइव आ गया, चार में से तीन गए एक और माइनस का दो और दो ये गया, तो कितना हो गया माइनस का सात। ओके, तो माइनस का सात हो गया है, याद रखिए। तो <clears throat> minus का सात हो चुका है, तो तीन गुणे माइनस सात कितना हो गया, माइनस का इक्कीस। इस तरीके से क्या आ रहा है, ये लेस देन जीरो आ रहा है। ओके, तो करेक्ट आंसर इसका क्या है, लेस देन जीरो ही है। और वैसे आप एक शॉर्ट ट्रिक बना लीजिए कि अगर ए बी सी अगर पॉजिटिव है, okay, A B C positive है, तो इसका जो डिटर्मिनेंट आएगा वो क्या आएगा, निगेटिव आएगा। और अगर ए बी सी अगर निगेटिव होते हैं तो डिटर्मिनेंट क्या आता है, पॉजिटिव आता है, क्योंकि जब आप इसको सॉल्व करते हैं तो इस तरीके की कोई स्ट्रक्चर बना करती है थ्री ए बी सी, ठीक है ना, थ्री ए बी सी टाइप की स्ट्रक्चर बनती है। और वो भी कुछ मतलब छोड़िए उसको क्या बनती है, मैंने तो ट्रिक की फॉर्म में आपको बता दिया कि अगर तीनों पॉजिटिव है तो आंसर क्या आएगा, निगेटिव आएगा। अगर तीनों में से कोई एक निगेटिव है तो आंसर क्या आएगा इसका, पॉजिटिव आ जाता है। तो इसको शॉर्ट ट्रिक फॉर्म में बना करके लिख लीजिए, काम में आएगा आपके ये। ओके, या आप शॉर्ट ट्रिक से डायरेक्टली आप चाहें तो पुट कर सकते हैं। डन।
चलिए देखिए अगला क्वेश्चन स्टैटिक्स का बेहद प्यारा क्वेश्चन है। क्या कह रहा है? The variance of the twenty observation is five, if each observation is multiply by three then the variance of the obtained observation. ठीक है ना, कह रहा बीस प्रेक्षणों का प्रसरण क्या है, पाँच है। यदि प्रत्येक प्रेक्षण को तीन से गुणा कर दिया जाए तो प्रेक्षणों का प्रसरण क्या होगा। चलिए इसकी एक शॉर्ट ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ। देखिए अगर आपके पास कोई डेटा है वेरिएंस ऑफ एक्स, अगर आपके पास variance of x equal to, यदि मान लीजिए कि कोई नंबर है कि, कि कोई नंबर आपके पास variance of x equals to, मान लीजिए कोई नंबर क्या ले लो, के ले लो भाई, okay, variance of x equals to k, k मत ले लो, variance of x equals to मान के चलो कोई नंबर ले लो, एक्स ले लो, चलो भाई एक्स भी मत लो, एक्स तो वेरिएबल हो जाएगा ना, कोई नंबर एम मान लो, ठीक है, अच्छी बात है। तो वेरिएंस ऑफ एक्स आपने क्या मान लिया है, एम मान लिया है। तो अगर आपके पास वेरिएंस ऑफ के किसी नंबर के का मल्टीप्लाई कर देते हो हर ऑब्जर्वेशन के साथ, तो ये आंसर कितना आ जाता है, k square m. Okay, k square m मतलब जो ओल्ड वाला होगा मीन, जो ओल्ड वाला वेरिएंस होगा उसमें नंबर के स्क्वायर का मल्टीप्लाई कर दो। और याद रखना कि जो सिग्मा के एक्स होता है वो कितना होता है, सिग्मा के एक्स इक्वल टू होता है k times of, k times of पूरा पुराना वाला सिग्मा। मतलब एक लाइन और लिख लो कि जो वेरिएंस ऑफ, वेरिएंस ऑफ नया वाला डेटा जो होता है that is equal to k square times of पुराना वाला वेरिएंस। ओके, एंड जो आपके पास में जो वेर सिग्मा हुआ करता है, sigma of k x equals to, sigma of k x equals to k into sigma times of x, ये हुआ करता है। चलिए तो एनीवे अब इसको सॉल्व करते हैं हम। तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि बीस ऑब्जर्वेशन जो है उनका वेरिएंस पाँच है, ठीक है भाई। तो मतलब वेरिएंस ऑफ ऑब्जर्वेशन कितना था, पुरानी स्थिति का वेरिएंस कितना था, पाँच था। अब कह रहा हर डेटा को तीन से मल्टीप्लाई कर दिया, मतलब यहाँ पे के कितना है, थ्री है, तो डेटा क्या बन गया, थ्री एक्स बन गया है। तो वेरिएंस कितना हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर इंटू पुराना वाला वेरिएंस यानी नाइन इंटू फाइव। और मन में सॉल्व करोगे तो ये सेकेंड भी नहीं लगेगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में। करेक्ट आंसर कितना होगा, forty five. So this is done. आगे बढ़ते हैं। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन करते हैं। तो मेन विंडो पे जाके क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, the area in square unit of the triangle, triangle form by the two end of a latus rectum and the focus of the ellipse this. Okay, तो देखिए सबसे पहला तो कंफ्यूजन इस क्वेश्चन को देख करके तोते यहाँ पे उड़ जाते हैं कि क्वेश्चन कह रहा है कि two end of the latus rectum. जैसे मान लो ये अपने पास में एलिप्स है, तो ये एलिप्स कह रहा है। अब आपको पता है कि भाई जो एलिप्स की जो लेटस रेक्टम होती है वो खुद फोकस से होके जाती है। तो पहली नज़र में ये दिख गया कि भाई फोकस से होके ही लेटस रेक्टम जाएगी, तो मैं कहाँ से एरिया निकालूंगा। तो भैया यहाँ पे फिर ये ध्यान देना पड़ेगा कि दूसरी भी तो फोकस हुआ करती है ना, तो आपको जो है दूसरी फोकस से आपको इसका एरिया निकालना है। अब इसमें लॉजिक पकड़ो, क्या क्या लॉजिक लगने वाले हैं। आपको पता है ना कि इसकी हाइट जो होती है कितनी होती है, two b square upon a, two b square upon a, ये जो हाइट हुआ करती है two b square upon a, और ये जो अपने पास बनता है ये क्या बनती है, ये भी फोकस होती है और ये भी फोकस होती है, इनके बीच की दूरी कितनी होती है, टू ए ई। क्या होती है, टू ए ई। तो मतलब कुल मिला के अपने पास ये फॉर्मूला ही लगने वाला है, one upon two base into height.
Okay, half of base into height. तो ये अपने पास में बेस कितना हो गया, अपने पास में बेस हो चु-, हो चुका है two B square upon A, और हाइट जो आपके पास लगेगी वो कितनी होगी, टू ए ई। बस आपको ये कंसेप्ट इसमें लगाना है। तो आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो देखिए डायग्राम तो बन ही गया अपने पास में, ऊपर के कोऑर्डिनेट आपको पता होंगे A E plus B square upon A E minus B square upon A, और ये भी क्या होती है, ये होती है माइनस ए ई कॉमा जीरो। तो टू ए ई अपन ए हो गया इसकी परपेंडिकुलर, और बेस अपना कितना हो जाएगा two B square upon A, तो हाइट हो गई टू ए ई हो गया। नाउ अब सबसे पहले अपन को काम क्या करना है, अपन को निकालना है ए ई। तो कैसे निकालेंगे, formula B square equal to A square one minus E square. तो B square minus A square equal to minus A square A square square A square E square. तो A square E square equal to कितना हो जाएगा, A square minus B square. तो A equal to A equal to कितना हो गया, रूट ट्वेल्व। तो चलिए वैल्यू पुट कर दीजिए, तो कुछ बची बचा ही नहीं। One upon two base into base कितना अपने पास में देखिए two B square upon A, two B square upon A into height कितनी है टू ए ई, टू से टू कैंसिल, बी स्क्वायर की वैल्यू कितनी दी है चार, ए की वैल्यू देखिए कितनी हो जाएगी चार का स्क्वायर नहीं, ए की वैल्यू हो जाएगी चार, चार से चार कैंसिल हो गया और फिर टू बच गया और ए की वैल्यू रूट ट्वेल्व, तो करेक्ट आंसर आ चुका है फोर रूट थ्री। ओके, तो क्वेश्चन थोड़ा सा कंसेप्चुअल था बट था बहुत ईजी, इस तरीके से ये भी सॉल्व हो गया, डन। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि the number of the committees of five persons including a chairperson, मतलब पाँच लोगों की कमेटी बनानी है बारह लोगों में से, सिलेक्टेड फ्रॉम ट्वेल्व पर्सन, मतलब कमेटी बनानी है। देखिए ये नहीं बोला है कि कितने प्रकार से रोल करना है, कमेटी की संख्या पूछी है तो कमेटी में चाहे पाँच लोग रोल होकर के भी आएँगे तो कमेटी वही बनेगी। ओके, मतलब कॉम्बिनेशंस निकालने हैं, यहाँ दिमाग में खुद लगाना है कि कॉम्बिनेशन निकालने हैं। चार ऑप्शन दिए गए हैं आपके सामने, तो नंबर ऑफ कमेटीज़ आपको बतानी है। तो देखिए क्या करेंगे, सबसे पहले आपके पास टोटल आदमी बारह हैं, तो बारह में से सबसे पहले क्या सेलेक्ट कर लोगे, एक कोई चेयरपर्सन सेलेक्ट कर लोगे, बारह में से चेयरपर्सन सेलेक्ट करने के तरीके। उसके बाद ग्यारह लोग बच गए, तो टोटल पाँच लोग की कमेटी थी, तो पाँच में से एक तो चेयरपर्सन बन गया। अब कितने सेलेक्ट करोगे, एलेवन सी फोर, तो करेक्ट आंसर कितना आएगा, twelve C one into eleven C four, इसको सॉल्व कर लो तो आंसर आ रहा है three nine six zero, option number four हो गया करेक्ट आंसर, डन। चलिए देखिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 142 कह रहा है the value of the integral zero to sixteen x to the power one by four one upon root x d x. तो देखिए क्या कर रहा है, देखिए सिक्सटीन लिमिट दी गई है एक्स की पावर वन बाई फोर, तो कहीं ना कहीं हिंट मिल रही है कि एक्स की पावर वन बाई फोर को अगर टी मान लूँगा तो सिक्सटीन की पावर जो है वन बाई फोर आने पर लिमिट कितनी बन जाएगी, टू बन जाएगी। तो ओके, तो इसको इस तरीके से ही सॉल्व करना है, ये सॉल्व करते हैं। तो x to the power one by four upon one plus root x है, तो मैंने क्या किया, एक्स की पावर वन बाई फोर को मैंने टी मान लिया, तो d t by d x equal to one upon four x की power minus three by four, और इसको लिख सकता हूँ वन अपॉन फोर एक्स की पावर थ्री बाई फोर, तो फोर, और फोर एक्स की power three by four d t equal to कितना हो गया, डी एक्स हो गया। तो डी एक्स की वैल्यू हमने कितनी कर दी, फोर एक्स की power three by four d t, और एक्स की पावर थ्री बाई फोर को मैं लिख सकता हूँ कितना, एक्स की पावर वन बाई फोर का होल क्यूब मतलब four t cube d t किसकी जगह आ गया, डी एक्स की जगह। तो यहाँ पे ये जो डी एक्स है इसके साथ में मैं क्या रख दूंगा, <clears throat> ओके, इसकी जगह मैं डी एक्स की जगह कितना रख दूंगा, देखिए यहाँ पे डी एक्स की जगह रख दूंगा four t cube d t. तो ये चलिए अगले स्टेप में इसकी वैल्यू पुट कर ही देता हूँ। तो देखिए ऊपर कितना था, x की पावर वन बाई फोर था, तो वे हो गया t और t cube d t, four बाहर ले लिया अपॉन वन प्लस टी का स्क्वायर। सो फोर, ये देखिए टी की पावर फोर बन जाएगा। सॉल्व करने के लिए क्या किया मैंने, माइनस का वन कर दिया और प्लस का वन कर दिया, तो क्योंकि टी स्क्वायर प्लस वन नीचे मेरे को दिख रहा है, तो माइनस का वन करने पर a plus b a minus b की आइडेंटिटी से ये ब्रेक हो गया, तो फोर बाहर है। T square minus one t square plus one से टी स्क्वायर प्लस वन कैंसिल हो गया, टी स्क्वायर माइनस वन बच गया फोर के साथ, ओके, और फोर यहाँ भी सबके लिए बाहर है, तो four t cube by three minus t और four one upon one plus t square का टेन इनवर्स टी हो गया है। वैल्यू पुट कर दीजिए टी की, तो एट अपॉन टी की value upper limit two, eight upon three minus two और plus four tan inverse two. Okay, तो करेंट आंसर आ जाएगा इसका कितना, फोर ब्रैकेट में two by three plus tan inverse two, तो correct answer equal to eight by three plus four tan inverse two. तो इस तरीके से ये हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। डन। चलिए तो अगला क्वेश्चन उठाते हैं, क्वेश्चन नंबर 143 क्या कह रहा है, if A is equal to, ये डिटर्मिनेंट आपके सामने दिया गया है और ये जो डिटर्मिनेंट है किस फॉर्म में एक्सप्रेस हो रहा है, a plus b x multiply by x minus a का square, a plus b x x multiply by x minus a इसका स्क्वायर। तो कह रहा है कि ऑर्डर्ड पेयर ए और बी की वैल्यू क्या है, आपको बताना है ऑर्डर्ड पेयर ए और बी की वैल्यू। तो एक काम हम करते हैं, देखिए कि हम x की कोई भी वैल्यू इस डिटर्मिनेंट के अंदर पुट कर दें। सपोज हमने x equal to one put कर दिया, तो x equal to one put करने पर ये वाली स्ट्रक्चर क्या बन जाएगी, ये बन जाएगी हमारे पास कितना, ये बन जाएगी a plus B और ब्रैकेट में वन माइनस ए का होल स्क्वायर। ओके, x की जगह आपने वन पुट किया ना, तो वन माइनस ए का होल स्क्वायर। अब आप एक काम करिए, x की वैल्यू वन रख करके इसका डिटर्मिनेंट निकाल दीजिए और a और b की चार कांस्टेंट की वैल्यू है, चारों आप इसमें सब्सटीट्यूट करते जाइए। ये जो आपके पास आंसर है, तो देखिए कि x की वैल्यू वन के लिए कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है। आइए इसको सॉल्व कराता हूँ आपको। तो ये देखिए सबसे पहले आपके पास में क्या करना है, x इक्वल टू वन पर आपने डिटर्मिनेंट की वैल्यू निकाली, आपकी डिटर्मिनेंट की वैल्यू आ गई कितनी, ट्वेंटी फाइव। अब आपने ऑप्शन नंबर ए पुट किया, किसमें, ए प्लस बी और वन माइनस ए स्क्वायर में, तो ऑप्शन नंबर ए आता है एट्टी वन। भाई दूसरे में क्या आ गया आपके पास में, दूसरे दूसरे में ए प्लस बी, क्योंकि माइनस चार माइनस पाँच है, निगेटिव आ गया तो सवाल ही नहीं उठता है। अगले वाले में देखिए, अगले वाले में आपके पास में कितना है, ए और बी जो है आपके पास में कितना है, चार और माइनस चार और प्लस का तीन है, माइनस चार और प्लस का क्या है, तीन है, बट ये पॉजिटिव आ रहा है तो ये भी सवाल नहीं उठता है। और डी ऑप्शन में आपने पुट किया, देखिए पहला वाला तो गलत हो गया, दूसरा वाला निगेटिव, तीसरा वाला निगेटिव, तीसरे वाले में आपने a plus b x, a plus b बन गया था जो एक्स की वैल्यू वन पे, तो a plus b minus four plus five कितना आ गया वन, और फिर वन माइनस ए का स्क्वायर, तो वन और माइनस माइनस कितना हो गया प्लस, तो वन प्लस फोर का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, तो करेक्ट आंसर इसका कितना हो जाएगा अपने पास माइनस फोर कॉमा फाइव। और यदि हम डायरेक्ट मेथड की बात करें तो आपको क्या लगाना पड़ेगा, यहाँ पे ऑपरेशन लगा दीजिए, C one tends to C one minus C two, okay, C one tends to नहीं सी वन, हाँ C one tends to C one minus C two लगा दो, और सी टू टेंस टू कितना लगा दो, C two minus C three लगा दो, ठीक ना।
ये C one tends to C C one minus C two लगा दीजिए और C two tends to C two minus C three लगा दीजिए। इस तरीके से आप सॉल्व कर लेंगे तो आपके पास जो स्ट्रक्चर बनेगी वो इस तरीके से आएगी, जो बनेगी आपके पास में x प्लस फोर का स्क्वायर और ब्रैकेट में फाइव एक्स माइनस का कितना फोर बनेगा। ओके, तो जिसको इस हिसाब से आप अरेंज करेंगे ए प्लस बी एक्स मतलब कितना minus four plus five x और एक्स माइनस ए का स्क्वायर, तो एक्स माइनस माइनस फोर का स्क्वायर, तो क्लियर दिख रहा है कि A equal to minus four और बी इक्वल टू फाइव। वैसे शॉर्ट ट्रिक आपकी बेस्ट है, कोशिश करिए कि शॉर्ट ट्रिक से ही सॉल्व हो जाए तो जल्दी आंसर आएगा। डन। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन जस्ट ऑब्जर्वेशन वाला क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। क्या कह रहा है, if a and b are the natural number such that a square minus b square is a prime number. कह रहा है दो नेचुरल नंबर है आपके पास, a square minus b square prime number है। तो चलिए मान लेता हूँ कि मैं ए इक्वल टू यदि थ्री ले लेता हूँ और बी इक्वल टू टू लेता हूँ तो देखता हूँ क्या a square minus b square prime number आता है। तो ए स्क्वायर कितना होता है, इसका स्क्वायर होता है नाइन और बी स्क्वायर कितना होता है फोर। ओके, तो यदि मैंने a square minus b square किया तो nine minus four equal to five, बेशक प्राइम है। तो कह रहा है अगर a square minus b square prime है तो यहाँ पे मैंने ए को थ्री माना है, बी को मैंने क्या माना है, टू माना है। तो कह रहा है बताइए a square minus b square किसके इक्वल है। ऑप्शन में से देखिए वन, वन के इक्वल तो नहीं आ रहा है, ए इंटू बी मतलब थ्री इंटू टू, सिक्स के इक्वल भी नहीं आ रहा है, ये भी गलत हुआ। ए माइनस बी यानी थ्री माइनस टू वन, ये भी नहीं हुआ, और ए प्लस बी यानी three plus two equal to five बिल्कुल सही है। मतलब जो a square plus b square आ रहा है, sorry a square minus b square आ रहा है, वो किसके इक्वल होगा, ए प्लस बी के। A square minus b square जो बनेगा वो किसके इक्वल होगा, ए प्लस बी के। डन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है if x is a real then the value of then the value of a then value of this upon this are. कह रहा है अगर x की वैल्यू रियल है then the values of this की रियल, इसकी वैल्यू आपकी कहाँ से कहाँ तक जाएगी आपको ये बतानी है। मतलब एक तरीके से आपको क्या बतानी है, इसकी रेंज बतानी है आपको। ओके, इसकी रेंज बतानी है। ये क्वेश्चन में इस तरीके से घुमा दिया है, आपको कुल मिला के इसकी रेंज बतानी है और क्वेश्चन ने कसम खा रखी है कि एक्स की वैल्यू रियल है। तो चलिए क्या करते हैं रेंज के लिए, सबसे पहले क्वेश्चन को वाई के इक्वल मानते हैं और एक्स में क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना के वाई के लिए सॉल्व करते हैं। ओके, मतलब कि एक्स में क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाते हैं और एक्स के रियलिटी के लिए सॉल्व करते हैं। तो देखिए y हो गया, y के इक्वल मान करके अपन ने x में क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना लिया है और फिर यहाँ लिखेंगे for real values of x, क्योंकि क्वेश्चन ने कह रखा कि x real है तो इसका b square minus four a c greater than और इक्वल टू जीरो, इसको सॉल्व करके आपके पास ये आ जाएगा और फाइनली आपके पास आएगा y minus one eleven y plus one less than और इक्वल टू जीरो। तो वेवी स्क्वायर मेथड से जो वैल्यू लाई कर रही है y की वो कितनी लाई कर रही है, माइनस वन अपॉन इलेवन से लेके इलेवन क्लोज इंटरवल। तो करेक्ट आंसर कितना होगा, minus one upon eleven to close interval one. Okay, correct answer यहाँ पे बी है। बाकी इजी क्वेश्चन है, आप कर लीजिएगा, जो कंसेप्ट था मैंने बता दिया। डन।
चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 146 कह रहा है if n plus one C r plus one upon n C r upon n minus one C r minus one equal to कितना है, सिक्स रेशो थ्री है, तो एन आर की वैल्यू आपको निकालनी है, मतलब एन मल्टीप्लाई बाई are. तो इस क्वेश्चन को करने के पहले मैं आपको छोटा सा रिजल्ट बता दूं, शॉर्ट ट्रिक समझ लो कि n plus one C r plus one है और अपॉन एन सी आर है, तो इसका डायरेक्टली जो इसको सॉल्व करके भी आंसर निकालोगे कितना हो जाएगा, n plus one upon r plus one हो जाएगा। ओके, इसी तरीके से ये दो टर्म आप डिवाइड करोगे तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, इसका आंसर आएगा एन अपॉन are. तो दो केस हमारे पास यहाँ पे बन जाएंगे, एक n plus one upon r plus one की वैल्यू शुरू के दो रेशियो कितने आ जाएंगे, एलेवन अपॉन सिक्स आ जाएंगे, और दूसरा हमारे पास एन अपॉन are कितना आ जाएगा, एन अपॉन हमारे पास आर आ जाएगा कितना, सिक्स अपॉन थ्री, मतलब कि टू आ जाएगा। चलिए खैर अब इसको सॉल्व करता हूँ पूरा सिस्टमेटिक तरीके से। तो ये देखिए n plus one C r plus one upon n C r, और स्पीड बढ़ाने के लिए क्या करिए इसको थोड़ा सा हालांकि मैं सॉल्व करा देता हूँ बट डायरेक्टली रिजल्ट आप याद कर लो। N plus one C r plus one upon n C r जो हुआ करता है वो कितना होता है, सीधे n plus one upon r plus one होता है। ओके, ऊपर वाले जो ये ये होते हैं दोनों को अपॉन में लिख दो, तो सॉल्व कर दिया अपन ने, एलेवन अपॉन सिक्स आ गया है। और दूसरा जो रिजल्ट आता है वो कितना आता है, एन अपॉन are, ऊपर वालों का अपॉन कर दो सीधे सीधे, तो कितना आ गया, टू आ गया। तो एन इक्वल टू कितना आ गया, टू are. Okay, अब क्या करना है आपको, n equal to two r आने के बाद n equal to two r की वैल्यू आप यहाँ पर पुट कर दो, तो देखो n plus one into six हो जाएगा, एन की जगह कितनी है, two r plus one into six equal to r plus one into eleven, जिससे आर की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव आ गई। आर की वैल्यू उठा करके आप यहाँ पे रख दो, तो एन इक्वल टू कितना आ गया, two into five equal to ten आ गया। फिर एन और आर का multiply ten into five answer कितना आ जाएगा, फिफ्टी। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, डी, फिफ्टी आंसर है इसका। ओके, सो ये भी हो गया डन। चलिए देखिए अगला जो क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में दिखाई दे रहा है, एक बड़ी सी सीरीज का क्वेश्चन है, और इसको करने के लिए मैं आपको एक विशेष मेथड बता देता हूं दोस्तों। जब भी कभी भी इस तरीके की बड़ी सीरीज का क्वेश्चन आए तो मान लीजिए क्वेश्चन बड़े आसानी से हो जाता है, केवल शॉर्ट ट्रिक के साथ हो जाता है। तो देखिए क्या करना है आपके पास में, सबसे पहले वन स्क्वायर दिया, थ्री स्क्वायर दिया, पहले टर्म के लिए मत सॉल्व करिए। एन इक्वल टू टू के लिए सीरीज कहाँ तक जाएगी, देखिए एन इक्वल टू टू के लिए अगर टू टू ज़ा फोर माइनस वन यानी कि थ्री, तो एन इक्वल टू थ्री के लिए ये सीरीज जाएगी, तो इस सीरीज का सम कितना होगा, दस होगा। ओके, इस सीरीज का कितना सम होगा, दस होगा। ओके, ये से ये क्वेश्चन वो नहीं है भाई जो हम सोच रहे थे। ओके, क्या कह रहा है question, one square plus three square equal to इतना इतना स्क्वायर दे रखा है, तो आपको बताना है कि एक square plus three square plus पाँच square plus up to two n plus one का होल स्क्वायर इक्वल टू कितना होगा। ठीक है, तो तीन से पाँच लेकर के टू एन माइनस वन तक का होल स्क्वायर दे रखा है, तो आपको कहाँ तक जाना है, टू एन प्लस वन तक जाना है। आपको ये बताना है कि टू एन प्लस वन का होल स्क्वायर कितना होगा। ठीक है, चलिए तो देखिए केवल ट्रिक लग रही है, एक मामूली सी ये क्वेश्चन बहुत सरल है आपका है। देखिए क्या क्वेश्चन कह रहा है, one square plus three square plus five square up to ये जो सीरीज चल रही है कहाँ तक की चल रही है, देखिए ये ऊपर वाली चीज़ मिटा दूँ भाई मैं, ये जो एक जो सीरीज चल रही है आपकी कहाँ तक चल रही है, टू एन माइनस वन, मतलब इसका जो एनवा टर्म है वो टू एन माइनस वन है। ओके, एनवा टर्म जो इसका वो कितना है, टू एन माइनस वन है, इसकी सीरीज यहाँ तक चल रही है, ठीक है। तो इसकी सीरीज एनवे टर्म पे यहाँ तक सम में आपको मिलता है। अब कह रहा है कि ये सीरीज अगर टू एन प्लस वन हो जाए, ये सीरीज कहाँ तक हो जाए, two n plus one square तक हो जाए, तो बताइए सम क्या होगा। तो देखो टू एन प्लस वन बनाने के लिए इसको, ये इसका क्या था, एनथ टर्म था, इसको टू एन प्लस वन बनाने के लिए तुमको मामूली सा मैनिपुलेशन करना पड़ेगा, इतना तो बन भी जाएगा तुम लोगों से। एन की जगह पे क्या पुट कर दो, एन प्लस वन। अगर तुम एन की जगह पे एन प्लस वन पुट करते हो तो देखो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा two into n plus one और ब्रैकेट में माइनस वन का स्क्वायर। ओके, तो ये कितना निकल करके आएगा, ये निकल करके आएगा टू एन प्लस वन का होल स्क्वायर। बिल्कुल, मतलब ये सीरीज जो है अगर एन की जगह आप एन प्लस वन पुट कर देते हो तो पूरी सीरीज ये बन जाती है। तो ऑप्शन में भी जो होगा भाई साहब, एन की जगह एन प्लस वन पुट कर दोगे, कौन से ऑप्शन में, इसमें। तो पहले जो सीरीज़ में एन था तो एन के लिए रिजल्ट कितना मिल रहा था, ये मिल रहा था। तो एन प्लस वन के लिए रिजल्ट कितना मिलेगा, चलो बना लेते हैं। तो एन की जगह में क्या आएगा, सबसे पहले एन प्लस वन आएगा। चलो मैं इधर सॉल्व कर देता हूँ। एन की जगह में कितना आएगा, एन प्लस वन आएगा। फिर two into n minus one, तो टू इंटू एन और प्लस वन यानी कि टू हो जाएगा, और माइनस वन करोगे तो कितना आ जाएगा, टू एन प्लस वन हो जाएगा, टू एन प्लस वन हो जाएगा। फिर देखिए यहाँ पे two into n plus one करोगे तो टू एन प्लस टू और एक और वन हो जाएगा तो टू एन प्लस थ्री हो जाएगा। तो two n plus three upon में कितना आ जाएगा, थ्री। तो मेरे ख्याल से ऑप्शन देखो कौन सा है, एन प्लस वन यहाँ पे है, टू एन प्लस वन यहाँ पे है, टू एन प्लस थ्री भी अपॉन में थ्री, बिल्कुल सही। तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा मिल रहा है भाई साहब, टू मिल रहा है, और बाकी तो सब सही है। ओके, तो इस तरीके से ये भी हो गया डन। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है the equation of a circle passing through the origin this, okay origin से पास होने वाले सर्कल के इक्वेशन ये है, तो आपको बताना है इक्वेशन ऑफ द डायमीटर क्या होगा। चलिए तो इसको करते हैं। तो देखिए आपके पास सर्कल का इक्वेशन दिया गया और सर्कल कह रहा है कि किससे पास हो रहा है, ओरिजिन से। खैर अपन को दिक्कत नहीं हो कहीं से भी पास हो। सबसे पहले हम क्या निकालते हैं, सेंटर निकालते हैं। तो देखिए आप एक पता है, पता है कि सेंटर निकालने का तरीका क्या होता है, two g equal to minus six, तो जी इक्वल टू माइनस थ्री, तो सेंटर कितना होता है, माइनस जी माइनस एफ। तो माइनस जी कितना आ गया, थ्री आ गया। इसी तरीके से माइनस एफ कितना आ गया, माइनस वन आ गया। मतलब इसका जो सेंटर है थ्री कॉमा माइनस वन है। अब देखिए अगर थ्री कॉमा माइनस वन है तो जो सेटिस्फाई कर देगा वही इक्वेशन होगा। तो x plus three y equal to zero satisfy कर रहा है, ओके, ये लाइन सेटिस्फाई कर रही, फिर इसके बाद ना ये कर रही, ना ये कर रही, ना ये कर रही, तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, इसका ऑप्शन ए करेक्ट होगा। तो ये भी हो गया डन।
चलिए जी, अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 149 क्या कह रहा है, the area bounded by the parabola y equal to x square and the line y equal to two x. मतलब एक पैराबोला आपका कहाँ जा रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है, दूसरा पैरा, दूसरी जो स्ट्रेट लाइन जो है जो ओरिजिन से जा रही है, आपको एक कॉमन शेडेड पार्ट का एरिया निकालना है। आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए आपके पास इस तरीके की ज्योमेट्री बन गई है, तो इसको सॉल्व कर लीजिए, two x equal to x square, क्योंकि वाई के पॉइंट दोनों जहाँ पे बढ़ेंगे वहाँ पर एक्स निकाल लीजिए, तो two x, x square minus two x equal to zero दिख रहा है, एक्स इक्वल टू जीरो और एक्स इक्वल टू टू, मतलब कट पॉइंट क्या है, जीरो से लेकर के टू, तो ऊपर वाली लाइन क्या है, y equal to two x minus नीचे वाला पैराबोला क्या है, y equal to x square, तो टू एक्स का टू बाहर आ गया, x square by two x, two से टू कैंसिल, एक्स स्क्वायर हो गया, और x cube by three, limit लगा दीजिए जीरो से लेकर टू, ओके सब में लिमिट लगाना है, यहाँ पे लिमिट को लगा लीजिए जीरो से लेकर टू, तो टू का square four minus two cube by three eight by three, answer कितना हो गया इसका फोर बाई थ्री, ओके तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, two option four by three, done. चलिए तो देखिए अंतिम क्वेश्चन पे पहुँच चुके हैं। बड़ी अच्छी बात है कि अब हमारा लास्ट क्वेश्चन चल रहा है। देखिए y is equal to log y base x दिया गया है, तो आपको d by d x find करना है। तो कैसे करेंगे, देखिए इसमें चेंज ऑफ बेस प्रॉपर्टी लगा दीजिए, तो लॉग वाई बेस एक्स जो है किस तरीके से टूट जाएगा, ये टूट जाएगा लॉग ई बेस एक्स पे, जिसको अपन सिंपल लॉग एक्स लिखते हैं, और ये हो जाएगा लॉग वाई। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर वाई के साथ आप इसको भेज दीजिए। अगला सोल्यूशन देखिए किस तरीके से करेंगे। ये वाई था अपने पास, इसको अपन ने log e base x upon log e base y लिख दिया। अब इसको आप डायरेक्टली मतलब log x upon log y के रूप में भी देख सकते हो, क्योंकि बेस कोई लगाना अब जरूरी बात नहीं है। अब वाई लॉग वाई आपने यहाँ भेज दिया, क्योंकि डिवीजन करोगे तो फंस जाओगे। देखो अपॉन में कहीं स्क्वायर तो आ नहीं रहा है, मतलब आप वाई लॉग वाई को यहाँ भेज दीजिए तो लॉग एक्स अकेला बच जाएगा। देखिए वन अपॉन एक्स भी दिख रहा है, मतलब लॉग एक्स को अकेले लेके डिफ्रेंशिएट करना है। फर्स्ट इंटू सेकंड का डिफरेंशिएशन प्लस डिफरेंस है ना, तो फर्स्ट इंटू लॉग वाई का one upon y d by d x plus log y into y का हो जाएगा d by d x equal to one upon x. D by d x common ले लेंगे तो कितना बन जाएगा वन प्लस लॉग वाई, और ये कितना आ जाएगा वन अपॉन एक्स और ब्रैकेट में वन प्लस लॉग वाई। तो करेक्ट आंसर इसका क्या हुआ भाई साहब, सी हुआ इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। तो ये था हमारा के वी एस का कंप्लीट सोल्यूशन, और हमने मेहनत करके इसको पूरे तरीके से के वी एस की जो सीरीज़ थी इसके पूरे क्वेश्चन मैंने आपको वन टू वन बड़े डिटेल के साथ सॉल्व कराए हैं। और आप लोग से चाहूँगा कि आप लोग ज़रूर अपने मूल्यवान सुझाव, महत्वपूर्ण सुझाव दीजिए, है ना। और हमें भी अच्छा लगता है जब आपके सुझाव आते हैं, हमें मेहनत करने का हमारे अंदर जज्बा बढ़ता है, इंस्पिरेशन आपसे ही मिलती है। तो चलिए शुभकामनाओं के साथ ईश्वर आपका भला करे, बहुत अच्छा करे, हमारा भी अच्छा हो, आपका भी अच्छा हो, सबका अच्छा हो। इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए। बहुत बहुत नमस्कार, धन्यवाद, जय सिया राम, प्रणाम।